Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and जैसे कि आप बैकग्राउंड में देख ही सकते हैं, यहाँ से हम कुछ नया, कुछ इंटरेस्टिंग स्टार्ट करने वाले हैं। मैं अभी तक मैंने आपके लिए क्या-क्या किया है वो बता देती हूँ। अभी तक इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास के Business Studies के हर एक चैप्टर को टॉपिक वाइज मैंने अलग-अलग वीडियोस में बना के आपको प्रोवाइड किया है। बट वो प्रोवाइड करने के बाद कुछ बच्चों की हमारे पास रिक्वेस्ट आई थी, दो तरह की रिक्वेस्ट थी। पहली कि मैम हर एक चैप्टर की क्या हमें कंबाइंड वीडियो मिल सकती है, एंड सेकेंडली क्या हमें क्रिस्प वीडियो मिल सकती है जो हमें शॉर्ट में पूरे चैप्टर के बारे में बता दे ताकि हम पेपर से पहले रिवीजन कर पाए। तो ये दोनों डिमांड्स आपकी जो थी उसे फुलफिल करने के लिए हम एक नई सीरीज लाए हैं जिसको हम बोल रहे हैं कंप्लीट चैप्टर रिवीजन सीरीज या फिर one shot revision सीरीज। इसमें हम आपको हर एक चैप्टर को डिटेल में समझाएंगे, लेकिन एट द सेम टाइम थोड़ा सा क्रिस्प वे में। कैसे? मतलब हर एक चीज को समझाएंगे तो सही, लेकिन थोड़ा फास्ट फास्ट वे में, थोड़े छोटे मोटे एग्जाम्पल्स देते हुए, ताकि पेपर से पहले आप इसे अच्छे से रिवाइज कर सकें। बट ये वीडियोस आपको तभी देखनी है जब आपने इंडिविजुअल वीडियोस देख ली हो, क्योंकि वहां से आपको ज्यादा एग्जाम्पल डिटेल में समझने में मदद होगी और उसके बाद ये देख के आपको रिवीजन करने में मदद होगी। तो सीक्वेंस बिल्कुल सही रखिएगा। और इसके बाद एनसीईआरटी सॉल्यूशन वाली वीडियोस भी अवेलेबल हैं आपके पास हर एक चैप्टर की, तो आप वो भी देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं जो चैप्टर कवर करने जा रही हूँ वो है आपका chapter number 1 class 12th business studies का nature and significance of management. तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। देखिए चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है nature and significance of management. तो सबसे पहले मैनेजमेंट वर्ड क्या होता है यही समझना जरूरी है। तो पहले एक छोटू सा एग्जाम्पल लेते हैं और समझते हैं ये मैनेजमेंट वर्ड का मतलब क्या होता है। चलिए इमेजिन कीजिए एक लड़का है, इसको यहां पे बनाते हैं, जिसका नाम है धासु। ठीक है, ये लड़का है जिसका नाम है धासु। अब धासु भाई साहब की होने वाली है शादी, इनका बजने वाला है बैंड और इनकी होने वाली है शादी। अब अगर आपके घर में किसी की शादी नहीं भी हुई है तब भी आपको थोड़ा बहुत तो आइडिया होगा ना शादी में कितने काम होते हैं। मतलब अगर किसी पड़ोस वाले आंटी के घर में भी शादी होती है तो आपके घर से आपने देखा होगा लोग काम पूछने जाते हैं कि कोई काम है मदद करा दें। जिस घर में लड़की की शादी होती है उस घर में तो पूरे रिश्तेदार पूछने आते हैं एक एक करके, कोई काम है क्या करा दें। I remember जब मेरी बहन की शादी हुई थी तो हमारे सारे रिश्तेदार एक एक करके you know आते थे बीच बीच में, कोई काम है हम देख लें, कोई काम है हम देख लें। हेल्प कोई नहीं कराता है लेकिन पूछने सब आते हैं। तो शादी के बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि आपको बैंकेट हॉल बुक करना होता है, केटरर्स हायर करने होते हैं, उसके अलावा आपको आ, अब क्योंकि लड़के की शादी है तो घोड़ी वगैरह देखनी पड़ती है ना, घोड़ी वगैरह भी बुक करेंगे आप, या फिर आप रथ वगैरह बुक करेंगे जिसमें भी आपने प्लान किया होगा शादी करने का। देन ब्यूटी पार्लर वाली आंटी की अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। उसके अलावा और भी बहुत सारे काम होते हैं खाने वाले। अच्छा, एक वो घर वाले जो शेफ होते हैं, मतलब वो जो घर पे खाना बनाते हैं, ये केटरर्स तो अलग हो गए जो बैंकेट हॉल में आपको सर्व करेंगे। फिर एक घर में भी तो क्योंकि इतने सारे गेस्ट आएंगे तो आपके घर वाले थोड़ी ना खाना बनाएंगे, उनके लिए भी हलवाई बोलते हैं इनको इन शॉर्ट, हलवाई वगैरह आपको वो करने पड़ेंगे, डीजे वगैरह बुक करना पड़ेगा। ये तो मैंने मोटे मोटे आपको तीन चार काम बताए, तो आप देख रहे हो कितने सारे काम हैं। अब अगर आपके पास मैनेजमेंट स्किल्स नहीं है ना, तो आपका एक्चुअली बैंड बज जाएगा शादी में। पता चलेगा इधर से लाइट चली गई है, इधर से डीजे वाले ने शुरू किया है तो भाई लाइट ही नहीं आ रही तो कुछ हो ही नहीं पा रहा है, उधर से खाना टाइम पे नहीं लग रहा है, इधर से हलवाई नाटक कर रहे हैं क्योंकि रॉ मटेरियल्स पूरे नहीं हैं, कहीं तेल भूल गए हैं, कहीं चावल भूल गए हैं, और इतनी सारी रस्में होती हैं जिसमें पता नहीं कितनी सारी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। लाइक I remember मेरी दीदी की हल्दी की रस्म चल रही थी, तो उसमें पंडित जी ने बोला वो आ, क्या बोलते हैं वो जो होता है ना घड़ा, घड़े के ऊपर जो वो छोटा सा उसका ढक्कन रहता है वो कहाँ है, तो हमें पता ही नहीं था वो भी लाना होता है, तो भाग के उस टाइम लेके आए। तो मतलब ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अब ये सब चीज़ें क्यों हो रही हैं? क्योंकि मैनेजमेंट प्रॉपर नहीं है। अगर आपको पहले से हर एक चीज़ बहुत अच्छे तरीके से पता हो कि ये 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 चीज़ें चाहिए, इन इन चीज़ों को ऐसे ऐसे अरेंज करना है, वैसे वैसे आप प्लानिंग करें, उसका एग्जीक्यूशन करें, सब कुछ अच्छे से हो, मॉनिटरिंग के लिए कोई इंसान रखा हो, कॉस्ट कम इनकर होएगी, जल्दी से जल्दी चीज़ें हो जाएंगी और टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा। तो ये सब चीज़ें इंश्योर करने के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है? वो चीज़ ज़रूरी है मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट बेसिकली एक प्रोसेस होती है जो कि बहुत सारे स्टेप्स से मिलके बनती है, जिसकी वजह से हम अपने गोल को अचीव कर पाते हैं एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली। अब यहां गोल क्या था? यहां गोल था धासु की शादी अच्छे से हो जाए। तो शादी हमारा गोल है, इसको पूरा करने के लिए बहुत सारे स्टेप्स लगेंगे जिनको हमें अच्छे से एफिशिएंटली इफेक्टिवली करना पड़ेगा ताकि ये गोल हम अच्छे से अचीव कर सकें। और ये पूरी की पूरी प्रोसेस जो हम कर रहे हैं वो क्या कहलाई जाएगी? वो कहलाई जाएगी मैनेजमेंट। तो पहले तो आपको लिस्ट बनानी होगी किस किस गेस्ट को बुलाना है, क्या क्या फंक्शंस रहेंगे, फंक्शंस पे क्या क्या लगेगा, क्या क्या काम रहते हैं, क्या क्या रॉ मटेरियल्स लगेंगे, कितने कपड़े लेने हैं, कितने रिश्तेदारों को देने के लिए गोल्ड गोल्ड ज्वेलरी लेनी है, और कुछ चीज़ें हैं, दूल्हे की क्या क्या शॉपिंग होगी, ब्यूटी पार्लर कौन से वाला बुक करना है, सबकी पहले अच्छे से प्लानिंग करो, फिर उनका एग्जीक्यूशन करवाओ और एग्जीक्यूशन करवाने के बाद मॉनिटरिंग करो और उसके बाद देखो हर एक काम अच्छे से हुआ है कि नहीं हुआ है। ये सारा का सारा प्रोसेस हमारा मैनेजमेंट कहलाया जाता है। अगर आपने मैनेजमेंट मिस कर दिया मतलब काम खत्म।
शादी पे फिर दूल्हा आधे कपड़ों में इधर उधर ही भाग रहा होगा, ऐसे ही सीन होगा बिल्कुल कि बिल्कुल तैयारी नहीं है किसी भी चीज़ की। तो वो चीज़ ना हो इसलिए मैनेजमेंट ज़रूरी है। और मैं आपको ये बहुत ही अनऑफिशियल वाला एग्जाम्पल दे रही हूँ। क्यों दे रही हूँ, उसका एक रीज़न है कि मैनेजमेंट हर एक चीज़ में अप्लाई होता है। वेदर आप प्रोफेशनल काम कर रहे हो, वेदर आप ऑफिशियल काम कर रहे हो, फॉर्मल काम कर रहे हो, इनफॉर्मल काम कर रहे हो, अनऑफिशियल काम कर रहे हो, किसी भी नेचर का। इवन अगर आप खुद भी देखो तो तुम्हारी खुद की लाइफ में being a student management apply होता है। हम में से बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, मतलब तुम में से बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे, मैं तो अब तुम में से बाहर हूँ, तो तुम में बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिन्हें गेम्स खेलना बहुत अच्छा लगता होगा, गिटार बजाना बहुत अच्छा लगता होगा, या फिर शायद गाना बहुत अच्छा लगता होगा, दोस्तों के साथ पार्टी करना अच्छा लगता होगा, and at the same time पढ़ाई करना भी अच्छा लगता होगा। तो अब इतनी सारी चीज़ें तुम एक साथ कैसे मैनेज करते हो? तुम मैनेजमेंट की मदद से उन सब चीज़ों को मैनेज करते हो। अगर तुम्हें अच्छी मैनेजमेंट नहीं आती तो या तो तुम्हारी गिटार क्लास स्किप होने वाली है, या फिर तुम्हारी पढ़ाई स्किप होने वाली है, अगले दिन स्कूल में जाके तुम्हें डंडे पड़ने वाले हैं अच्छे से, या फिर कुछ ना कुछ तुम्हारा मिस होने वाला है thanks to your mismanagement skills. इसलिए कभी भी कोई इंसान कुछ गल, गलत करता है, उल्टा कर लेता है, तो हम क्या बोलते हैं, मिसमैनेजमेंट है यार इसकी लाइफ में, तो ये बंदा मिसमैनेज कर रहा है चीज़ों को। क्यों? क्योंकि मैनेजमेंट नहीं है। तो मैनेजमेंट का सिंपल सा मीनिंग यही है, हर एक काम को तसल्ली से, अच्छे से, ढंग से करना, ताकि जो आप अचीव करना चाहते हो वो आपको अचीव हो जाए एफिशिएंटली और इफेक्टिवली। यहाँ पे बार बार मैंने दो वर्ड्स मेंशन किया, उनका क्या मतलब होता है वो भी मैं आपको एग्जाम्पल की मदद से समझाऊंगी, लेकिन हम पहले वापस चलते हैं हमारे डेफिनेशन पे, जो कि बोलता है Management is the process of getting things done with the aim of achieving goals effectively and efficiently. Management का मतलब होता है एक ऐसी प्रोसेस जिसके थ्रू हम चीजें करवाते हैं, काम कराते हैं। क्यों कराते हैं? ताकि हमें हमारे गोल्स अचीव हो जाएं। कैसे अचीव हो जाए? इफेक्टिवली और एफिशिएंटली। ठीक है, तो इसमें सबसे बड़ी चीज आई है तुम्हारी प्रोसेस। प्रोसेस में क्या होता है? मैनेजमेंट बहुत सारे स्टेप्स, बहुत सारे फंक्शन से मिलके बनती है। पहला फंक्शन होता है इसका प्लानिंग, फिर होता है ऑर्गेनाइजिंग, फिर होता है स्टाफिंग, फिर होता है डायरेक्टिंग, फिर होता है कंट्रोलिंग। ये सारे फंक्शंस उसे पूरे करने पड़ते हैं, तब ये जाके एक पूरी प्रोसेस बनती है। ये सारे फंक्शंस इंडिविजुअली हम पढ़ने वाले हैं। मतलब आपकी जो ये बुक है 12th क्लास की, इसमें हर एक चैप्टर दिया हुआ है, planning, organising, staffing, directing, controlling, individual chapters दिए हुए हैं, तो आप लाइन वाइज ये सारे चैप्टर्स पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो वहां आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा सबका मतलब क्या होता है। लेकिन अगर शॉर्ट में समझाना है तो मैं बता दूं, प्लानिंग मतलब प्लान करना, पहले से ही फ्यूचर में क्या होने वाला है उसे फोरकास्ट करके अपना प्लान ऑफ एक्शन रेडी करना। ऑर्गेनाइजिंग मतलब हर एक चीज को सिस्टमैटिकली तरी-, सिस्टमैटिक तरीके से ऑर्गेनाइज करना। स्टाफिंग मतलब जहां आपको लगता है लोगों को नया हायर करना चाहिए, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लोग हैं उनको खुश रखना चाहिए, तो आप स्टाफिंग करते हैं। फिर होता है डायरेक्टिंग, मतलब जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं उन्हें मोटिवेट करो, उन्हें लीड करो, अच्छा कम्युनिकेशन सिस्टम एस्टेब्लिश करो, तो ये सुपरविजन रखो अच्छा, तो वो डायरेक्टिंग में आ जाता है। और कंट्रोलिंग में सबके ऊपर नजर रखी जाती है ताकि सारे काम ढंग से हो और कहीं आप कुछ गलत कर रहे हो तो उसे ठीक कराया जा सके।
ठीक है, तो ये पूरी एक प्रोसेस है। और फिर ये दो वर्ड्स आए हैं, इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी। इफेक्टिवनेस का मतलब होता है completing the right task to achieve the reputed goal within the time frame. Efficiency का मतलब होता है completion of task with minimum resources. लेकिन इसको ज़्यादा डिटेल में मैं नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ाने वाली हूँ। I hope आपको मैनेजमेंट का मतलब बहुत अच्छे तरीके से पता चल चुका है। देखिए मैनेजमेंट की ना बुक में बहुत सारी डेफिनेशन दी हुई हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ आप अपनी खुद की एक डेफिनेशन बनाओ जिसमें आप मैनेजमेंट के फीचर्स को इंक्लूड करो। जैसे यहाँ पे अगर देखा जाए तो इन्होंने प्रोसेस वर्ड, गोल अचीव करना, इफेक्टिवली, एफिशिएंटली, ऐसे चार पांच चीज़ों को इकट्ठे मिक्स करके डेफिनेशन बनाई है, which is very nice definition. तो आप चाहो तो इस वाली डेफिनेशन को भी कॉपी कर सकते हो या खुद से भी एक डेफिनेशन बना सकते हो including all the features of management. वो भी बहुत बेहतरीन बनेगी। उसको समझने के लिए थोड़ा टाइम है क्योंकि अभी हम फीचर्स पे आने वाले हैं। ठीक है, चलिए let's move to the next slide. पहले अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो इसका ले लो, मैं साइड हूँ। नेक्स्ट स्लाइड में हम पढ़ेंगे इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी के बारे में। अगेन इसको भी समझने के लिए हम लेते हैं एग्जाम्पल। चलिए चलिए देखिए, इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी को समझने के लिए हम लेंगे थोड़ा सा खाने पीने का एग्जाम्पल, क्योंकि आपको पता ही है मैं कितनी बड़ी वाली फूडी हूँ। तो आजकल मेरे चल रहे हैं फास्ट और मुझे आ रही है बहुत ज़्यादा क्रेविंग पिज़्ज़ा खाने की। ठीक है, तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मेरे को आइडिया आया क्यों ना मैं पिज़्ज़ा का एक जॉइंट खोल लूँ। तो मैंने सोचा चलो मैं अब डोमिनोज जैसा पिज़्ज़ा बनाऊंगी। ओके, बिल्कुल सेम टेस्ट, मतलब बेटर टेस्ट। ऑब्वियसली हमें उन्हें बीट करना है, वो हमारे कॉम्पिटिटर होंगे। तो मैंने पिज़्ज़ा का एक वो सोच लिया है कि जॉइंट बनाना है और डोमिनोज को बीट करना है। मैंने अपने कस्टमर्स को प्रॉमिस किया है कि मैं आपको विद इन 25 मिनट्स, क्योंकि डोमिनोज 30 मिनट की डिलीवरी देता है, with in 25 minutes order deliver करूंगी। अच्छा, इसी से ना मुझे एक चीज़ याद आई, मैंने अभी थोड़े दिन पहले पढ़ी थी और मैं सोच रही थी मैं अपने स्टूडेंट्स को ज़रूर बताऊंगी इस चीज़ के बारे में। मैं उस दिन डोमिनोज की स्टोरी पढ़ रही थी और मैं पढ़ रही थी कैसे डोमिनोज और पिज़्ज़ा हट एक दूसरे से you know like different हैं और कैसे डोमिनोज ने पिज़्ज़ा हट को एट टाइम्स बीट किया है बहुत ईजिली। तो उसमें ना एक लाइन लिखी हुई थी कि डोमिनोज ने ना एक बार एक आइडिया लाया था थर्टी मिनट्स डिलीवरी का, और अगर नहीं हो पाएगी तो वो कोक फ्री करेगा। सुना होगा आपने, परेश रावल की बहुत सारी एड्स आती थी, वो बार बार पिज़्ज़ा आवेगा पिज़्ज़ा आवेगा ऐसे कुछ कुछ गाता था, राइट। तो उसमें वो थर्टी मिनट्स वाली जो उनकी स्ट्रैटेजी थी वो उन्होंने बहुत सोच समझ के बनाई थी। उनको पता था कि थर्टी मिनट्स में एट टाइम्स पिज़्ज़ा डिलीवर नहीं हो सकता, कुछ कुछ एरियाज में तो बिल्कुल नहीं हो सकता, लाइक मुंबई, बेंगलुरु जहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है। तो उन्होंने उस चीज़ को डिस्काउंट करते हुए फिर भी वो स्ट्रैटेजी को अप्लाई किया था। अब आप पूछेंगे क्यों? क्योंकि ऐसे लोग जो पहले पिज्जा कभी ऑर्डर करते ही नहीं थे, just to prove Domino's wrong कि भैया तुमने ये गलत स्ट्रैटेजी बनाई है, उन्होंने भी पिज्जा ऑर्डर करना स्टार्ट कर दिया था। और एक बार जब अपन कोई चीज़ खा लेते हैं और उसकी हमें you know like अच्छा लगने लगता है, हमें थोड़ी सी लत लग जाती है, फिर तो हम रुकते ही नहीं है, फिर तो वो थर्टी मिनट्स में दे या नहीं दे हम उसे ऑर्डर करते ही करते हैं। ऐसा ही होता है ना।
तो वो 30 मिनट्स डिलीवरी वाली जो उनकी स्ट्रैटेजी थी ना, वो उनके लिए काफ़ी वर्क की। वहाँ के ऑनर ने खुद बोला है कि इंडिया में ये 30 मिनट्स की स्ट्रैटेजी ने हमें इतना ज़्यादा मदद किया, ऐसे लोग जिन्होंने कभी आज तक पिज़्ज़ा ऑर्डर नहीं किया था घर के लिए, वो लोग भी पिज़्ज़ा ऑर्डर करने लग गए थे और उसके बाद कंटिन्यूस ऑर्डर आ रहे हैं, रिपीट ऑर्डर्स आ रहे हैं, no matter we are deliver we are able to deliver in thirty minutes और नॉट। तो ये होती है स्ट्रैटेजी। जब आप बिजनेसमैन बनते हो ना तो आपको कई बार रिस्क लेना पड़ता है, कई बार लॉस भी इनकर करना पड़ता है बड़ा प्रॉफिट देखने के लिए। वो बोलते हैं ना, छोटी मछली को आपको कहीं ना कहीं सैक्रिफाइस करना पड़ता है अगर आपको शार्क जैसी चीजों को उसमें लाना है तो। बिल्कुल वैसे ही तो मैंने भी डोमिनोज से इंस्पिरेशन लेते हुए 30 मिनट की नहीं 25 मिनट की डिलीवरी उनको प्रॉमिस करी है, ठीक है। और मैंने अपने माइंड में सोचा है कि मुझे कम से कम रिसोर्सेज में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़िया पिज़्ज़ा डिलीवर करना है। अब भैया जैसे चीज़ हो गया, चीज़ बहुत लगता है, तो मैंने सोचा हर एक पिज़्ज़ा पे चार स्लाइसेस चीज़ की लगनी चाहिए या चार फिर वो ब्रिक्स वगैरह जो भी आती हैं वो लगनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं लगनी चाहिए। दो चम्मच सॉस लगनी चाहिए या पिज़्ज़ा स्प्रेड जो भी बोलते हैं वो लगना चाहिए। ज़्यादा वेजिटेबल्स नहीं, मतलब छः से फर से मैं बोलती हूँ एक कटोरी वेजिटेबल्स लगनी चाहिए। तो मैंने हर एक चीज़ को सिस्टमेटिकली तरीके से सोच रखा है कि कैसे मैं अपना पिज़्ज़ा बनाने वाली हूँ। अब अगर ये पिज़्ज़ा मैं 25 मिनट के अंदर बना के डिलीवर कर देती हूँ, मतलब मैंने जो टारगेट टाइम सेट किया हुआ था मैं उसमें अपना काम पूरा कर पाई हूँ। समझ रहे हैं आप बात? मैंने बोला था अपने कस्टमर्स को कि मैं 25 मिनट के अंदर अंदर आपको पिज़्ज़ा डिलीवर करूंगी, तो मुझे इसमें क्या क्या करना है, मुझे इसमें पिज़्ज़ा बनाना है, रेडी करना है, उसको पकाना है और उसके बाद उसे डिलीवर भी करना है। अगर मैं 25 मिनट के अंदर ये पूरा टास्क कंप्लीट कर पा रही हूँ, that means I am effective in my job. That means I am effective in my job. मतलब मैं अपने सेट टाइम के अंदर अंदर अपना काम पूरा कर पा रही हूं। जब आप एक टारगेट टाइम के अंदर अंदर अपना काम पूरा कर देते हैं उसे हम बोलते हैं इफेक्टिवनेस। और मैंने जो सोचा था ये ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन था रिसोर्सेज का, मतलब अगर इससे कम रिसोर्सेज मैं यूज करती तो वो कहीं ना कहीं अंडर यूटिलाइजेशन हो जाता, कहीं ना कहीं मैं कस्टमर्स के साथ you know justify, मतलब उनको जस्टिफाई नहीं कर पा रही थी अपना जो भी अमाउंट था, ठीक है। तो this was the best जो मैं उन्हें ऑफर कर सकती थी। लेकिन इसके बियॉन्ड अगर मैं कहीं पे भी खर्चा करती, चार से पांचवीं स्लाइस पे चली जाती या फिर दो चम्मच सॉस के अलावा तीन चम्मच सॉस डाल देती, तो यहाँ पे मैं ओवर यूटिलाइजेशन कर रही थी रिसोर्सेज का या फिर मिस यूटिलाइजेशन कर रही थी रिसोर्सेज का।
सो, यहाँ पे मैं गलत कर रही होती, लेकिन क्योंकि मैंने जो टारगेट सेट किया हुआ था उसके अंदर अंदर मैंने अपने सारे रिसोर्सेज इस्तेमाल करके पिज़्ज़ा बना दिया, तो यहाँ मैं कहलाई जाऊंगी एफिशिएंट। एफिशिएंट का मतलब होता है जब आप मिनिमम कॉस्ट के साथ मैक्सिमम आउटपुट डिराइव करो, मिनिमम रिसोर्सेज के साथ आप मैक्सिमम आउटपुट डिराइव करो, उसे हम बोलते हैं एफिशिएंसी। क्या समझे? इफेक्टिवनेस मतलब टाइम ड्यूरेशन के अंदर अंदर अपना टास्क कंप्लीट कर देना। एफिशिएंसी मतलब जितना कॉस्ट आपने सोचा हुआ है, जो ऑप्टिमम कॉस्ट बनता है किसी चीज को बनाने का, उसके अंदर अंदर अगर आप अपने गुड्स को प्रोड्यूस कर देते हैं तो आप एफिशिएंट कहलाए जाते हैं। एफिशिएंसी में आपको वेस्टेज का ध्यान रखना पड़ता है कि आप रिसोर्सेज को वेस्ट नहीं कर रहे हो, और इफेक्टिवनेस में आपको टाइम का ध्यान रखना पड़ता है कि आप टाइम वेस्ट नहीं कर पा रहे हो। जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं, अगेन पिज़्ज़ा का ही क्योंकि हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो पिज़्ज़ा मैंने कितना प्रॉमिस किया था, 25 मिनट के अंदर अंदर डिलीवर करने के बारे में बोला था, और जो मैंने रिसोर्सेज सोचे थे, फर्स्ट से मैंने 5 रिसोर्सेज सोचे थे, उसके अंदर अंदर मुझे प्रोड्यूस करना था। अब अगर मेरे को 30 मिनट लग रहे हैं डिलीवर करने में, मतलब मैंने जो टाइम ड्यूरेशन था उसके अंदर अपना टास्क कंप्लीट नहीं किया, क्या मैं यहाँ पे अब इफेक्टिव कहलाई जाऊंगी? आंसर will be no, क्योंकि जो टाइम ड्यूरेशन था आपने उसे एक्सीड कर दिया, यू हैव वेस्टेड टाइम, और टाइम वेस्टेज मतलब इफेक्टिवनेस नहीं होना। और एफिशिएंसी के बारे में बात करें, 5 रिसोर्सेज रिक्वायर्ड थे, मैंने 7 रिसोर्सेज लगा दिए, क्या मैं एफिशिएंट कहलाई जाऊंगी? नो, मैं एफिशिएंट नहीं कहलाई जाऊंगी क्योंकि मैंने रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं किया है। तो पिज़्ज़ा को अगर मुझे अच्छे से प्रोड्यूस करना है, अच्छे से बनाना है, टाइम ड्यूरेशन के अंदर अंदर भेजना है, तभी मैं एफिशिएंट और इफ़ेक्टिव कहलाई जाऊंगी, अदरवाइज़ मैं ये दोनों चीज़ें नहीं कहलाई जाऊंगी। और मैनेजमेंट का तो मतलब ही यही होता है कि आप वो प्रोसेस पूरी कंप्लीट कर रहे हैं एफिशिएंटली और इफ़ेक्टिवली, जिसकी वजह से आपके गोल्स क्या हो पा रहे हैं, अच्छे से अचीव हो पा रहे हैं। तो हमेशा ध्यान रखना, मैनेजमेंट में आपको एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस दोनों का ही ध्यान रखना पड़ता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि इनमें से एक भी चीज़ होगी तो चलेगा, ऐसा ऐसा नहीं है। मैनेजमेंट वाले चैप्टर में कंप्लीटली उन्होंने अच्छे से वहाँ पे लिखा हुआ है कि मैनेजमेंट अगर आपको अच्छे से रखनी है तो मतलब आपको एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस दोनों का ही ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो दोनों का ध्यान रखना मतलब टाइम ड्यूरेशन के अंदर अंदर कंप्लीट करना, जैसे कि यहाँ पे लाइंस लिखी हुई है, मैं पढ़ देती हूँ आपके लिए। It says effectiveness is about doing the right task, right task करना, completing the assigned job on time, no matter whatever the cost. Effectiveness में आप कॉस्ट का ध्यान ना रखते हुए टाइम का ज़्यादा ध्यान रखते हैं, ठीक है।
On the other side efficiency is about doing the job in the cost effective manner. मतलब कॉस्ट इफेक्टिव मैनर में आप अपनी जॉब को कंप्लीट कर रहे हैं, that is getting maximum output with minimum input. Maximum output derive करना मिनिमम इनपुट के साथ। जैसे कि वो होता है ना गन्ने के जूस वाले जो भैया होते हैं, पता नहीं क्यों मैं जब भी एफिशिएंसी का नाम आता है ना मेरे दिमाग में वो भैया ही आ जाते हैं। और आजकल तो मौसम चल रहा है गन्ने के जूस का, राइट। तो वो क्या करते हैं, वो बार बार एक ही गन्ने को डाल डाल के डाल डाल के, जबकि अपन को लग रहा होता है कि इसमें से बिल्कुल जूस निकलने वाला नहीं है, फिर भी उसको एक फोल्ड करेंगे, दो फोल्ड करेंगे, तीन फोल्ड करेंगे, फिर डालेंगे, फिर डालेंगे, मतलब पूरा निचोड़ देते हैं कि एक एक बूंद तक उसमें जूस ना बचे। वो क्या कहलाई जाती है, वो कहलाई जाती है उनकी एफिशिएंसी, कि उन्होंने मिनिमम कॉस्ट के साथ मैक्सिमम चीज, मैक्सिमम रिजल्ट को वो किया है। तो इससे मैनेजमेंट में ये दोनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। नाउ आई होप आपको ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई हैं। अब इसका डिफरेंस भी समझ लेते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, सीबीएसई के अकॉर्डिंग इनका डिफरेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत बार पूछा भी जा चुका है पेपर में। बेसिस में ये मीनिंग लिखते हैं, simple words, objective, main focus. Effectiveness में this say it refers to completion of work on time. इनका मेन फोकस ही होता है कि भैया टाइम पे काम खत्म हो जाए। शादी की तैयारियां करनी थी तुम्हें, तो तुमने किसकी शादी करा रहे थे हम, धासु भाई साहब की। धासु भाई साहब की शादी की तैयारियां करनी थी तो वो शादी वाले दिन तक कंप्लीट हो जानी चाहिए। ये ना हो कि भैया शादी के एक हफ्ते बाद तक तैयारियां चल रही हैं और शादी पहले आधे अधूरे में, में कंप्लीट हो गया। क्या उसका कोई सेंस बनेगा? बिल्कुल भी नहीं बनेगा। तो टाइम ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग आपकी तैयारी पूरी हो जानी चाहिए। तो refers to completion of work on time. It refers to completion of work uh, correctively with minimum cost and maximum profit. Minimum cost के साथ maximum profit के साथ जब आप अपना काम करते हैं तो उसे efficiency बोलते हैं। Simple words में बोलो, it simply means doing right things. इसका मतलब होता है सही काम करना। It means doing things correctively in a faster and cost effective manner, efficient manner. Cost effective efficient manner में जब आप अपना काम करते हैं तो उसके उसको बोलते हैं इफेक्टिव एफिशिएंसी। ऑब्जेक्टिव क्या होता है? Achieve end results on time. इनका काम होता है कि भैया जो अपन को चाहिए वो पूरा हो रहा है हमारा टाइम पे। इनका वो होता है मेन फोकस लीस्ट वेस्टेज के साथ हो और लीस्ट एफर्ट्स के साथ हो, ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। मेन फोकस इसका टाइम पे होता है और इसका किस पे होता है? कॉस्ट पे होता है। अच्छा, जब आपको पेपर में अगर क्वेश्चन आए ना इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी का, तो मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि आप एक एग्जाम्पल की मदद से समझा देना। जब आप इतने सारे पॉइंट्स लिखोगे ना तब भी चीज़ें अच्छे से क्लियर नहीं होंगी, लेकिन आपने एक एग्जाम्पल दे दिया ना, सामने वाला इंसान यूं समझ जाएगा कि आपको कितने अच्छे से क्लियर है दोनों का ही डिफरेंस। अभी कुछ दिन पहले मेरे पास इंस्टाग्राम पे मैसेज आया था कि मैम राइटिंग प्रैक्टिस में बड़ी दिक्कत जा रही है। तो बेटा मेरा रिकमेंडेशन आपको यही रहेगा कि प्रैक्टिस करते रहो। एक टाइम ऐसा आएगा खुद तुम अपनी you know राइटिंग को समझने लग जाओगे कि तुम कहाँ कहाँ गलतियां कर रहे हो। किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होने की जरूरत नहीं है, आए दिन कोई तुम्हारा पेपर चेक नहीं कर पाएगा, तुम्हें खुद ही वो चीज़ करनी पड़ेगी। तो प्रैक्टिस करो और लिखने का तो बीच बीच में मैं बताती रहती हूँ कौन सी चीज़ कैसे लिखनी है, तो उन स्टेप्स को फॉलो करते रहना, ठीक है।
चलिए इसी बात पर चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, that is characteristics of management. अब इसे फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट भी बोल सकते हैं, characteristics of management भी बोल सकते हैं, और ये सारे के सारे जो हैं वो आपको पढ़ने ज़रूरी हैं। इनमें से एक भी आप स्किप करना अफोर्ड नहीं कर सकते। रीजन बीइंग केस स्टडीज में से कई कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन पिक होता है एक आधे कैरेक्टर से, ठीक है। तो एक एक करके सब पढ़ते हैं हम। देखिए जो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है हमारा मैनेजमेंट का वो है गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। ये पूछते हैं कि भैया मैनेजमेंट जैसी चीज़ आपको करनी क्यों है, मतलब इतने एफर्ट्स लगते हैं, पूरी प्रोसेस है, एफिशिएंटली करो, इफेक्टिवली करो, कर क्यों रहे हो तुम? तो सिंपल सा लॉजिक है, जो हमने गोल्स सोचे हुए हैं उन्हें अगर हमें अचीव करना है तो उसके लिए हम मैनेजमेंट कर रहे हैं। ये जो हम तामझाम कर रहे हैं ये हम तभी कर रहे हैं ताकि हमें मिसमैनेजमेंट की वजह से जो एक्स्ट्रा तामझाम करने पड़ेंगे वो ना करने पड़े। समझ रहे हैं? मतलब अगर आपने शादी की प्लानिंग अच्छे से नहीं करी या फिर पिज़्ज़ा बनाने की प्लानिंग अच्छे से नहीं करी तो वो चीज़ खराब हो सकती है। आपको हो सकता है एक बेस की जगह दो बेस वेस्ट करने पड़े, हो सकता है आपका नाम खराब हो जाए मार्केट में, हो सकता है आपका पहला स्टोर ही बंद हो जाए, दूसरा खोलने के तो नौबत ही नहीं आए। तो ऐसे में क्या हुआ आपका, आपने मैनेजमेंट अच्छे से नहीं करी जिसकी वजह से जो गोल्स आपने सोचे हुए थे वो अचीव नहीं हो पाए। तो पहली चीज तो ये बोलते हैं मैनेजमेंट कोई भी इंसान इसलिए करता है, मैनेजमेंट जैसी चीज में कोई भी इंसान इसलिए एफर्ट्स डालता है क्योंकि वो अपने गोल्स को पूरा करना चाहता है। तो हमेशा जो मैनेजमेंट होती है वो गोल ओरिएंटेड होती है, उसका मेन मोटिव होता है कि जो हमने सपने देखे हुए हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए उन्हें हम आराम से अचीव कर सकें, ठीक है। सेकेंड है परवेसिव। ये बोलते हैं कि क्या मैनेजमेंट एक इंसान के करने से हो जाती है या एक लेवल के करने से हो जाती है, बाकी सबको इन्वॉल्व करने की जरूरत नहीं है। लाइक like शादी करनी है, धासु जी की शादी करनी है, तो धासु जी खुद मैनेजमेंट कर रहे हैं, लेकिन उनकी ना कोई बात सुन रहा है, ना कोई और उनके साथ कोऑपरेट कर रहा है, ना ही और कोई उनके साथ इनिशिएटिव ले रहा है। क्या मैनेजमेंट हो जाएगी? बिल्कुल भी नहीं होगी। मैनेजमेंट हर एक लेवल के इंसान को करनी पड़ती है। धासु के छोटे भाई को भी करनी पड़ेगी, धासु के मम्मी पापा को भी करनी पड़ेगी, दादा दादी को भी करनी पड़ेगी, रिश्तेदारों को भी करनी पड़ेगी, गेस्ट जो आने वाले हैं शादी में उनको भी करनी पड़ेगी, सब लोगों को करनी पड़ेगी। तो परवेसिव का मतलब है कि मैनेजमेंट हर एक लेवल के इंसान को हर एक टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में करवानी पड़ती है। ऐसा नहीं है कोई सिलेक्टेड डिपार्टमेंट कोई मैनेजमेंट करनी है या कोई सिलेक्टेड इंसान को या कोई सिलेक्टेड लेवल पे बैठे हुए बंदे को ही करनी है, नहीं। Management is to be done by each and every person. हर एक लेवल का हो, हर एक टाइप की ऑर्गेनाइजेशन का हो, हर एक जगह पे हो, डिपार्टमेंट का हो, हर किसी को ही मैनेजमेंट करनी पड़ेगी। तो परवेसिव का मतलब होता है everybody will have to do it, like every level person have to do it. फिर है मल्टी डायमेंशनल। ये बोलते हैं कि मैनेजमेंट एक चीज के बारे में नहीं होती कि काम की मैनेजमेंट देख ली, नहीं, मैनेजमेंट काम की भी होगी, मैनेजमेंट लोगों की भी होगी, क्योंकि जो लोग आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं अनलेस एंड अनटिल आप उनको अच्छे से मैनेज नहीं कर पाओगे वो काम ढंग से नहीं करेंगे।
और अगर लोग अच्छे से काम कर रहे हैं, ढंग से काम कर रहे हैं, लेकिन आपका वर्क ही अच्छे से मैनेज नहीं है, तो क्या ढंग से काम हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। And at the same time अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन कुछ ऐसे ऑपरेशंस कंडक्ट करा रही है तो उसका भी आपको मैनेजमेंट करना पड़ेगा। तो मैनेजमेंट मल्टी डायमेंशनल चीज़ है, बहुत सारे डायमेंशंस में फैली हुई है, कोई एक तरफ नहीं चलती है, वो हर एक तरफ चलती है। वर्क को भी मैनेज करो, लोगों को भी मैनेज करो, ऑपरेशंस को भी मैनेज करो, हर एक चीज़ को आपको मैनेज करना पड़ता है। तो ये मल्टी डायमेंशनल चीज़ है। Then they say it's a continuous process. भैया धासु की शादी हो गई तो उसके बाद कोई मैनेजमेंट नहीं होगी, फिर जो नेक्स्ट चीज़ होगी उसके लिए मैनेजमेंट कर रहे होगे आप। फिर जो नेक्स्ट चीज़ होएगी, धासु के छोटे भाई की शादी होएगी उसके लिए मैनेजमेंट करोगे, उसके बाद पापा रिटायर होंगे उसके लिए मैनेजमेंट करोगे। तो it's a never ending process, वो कंटिन्यूसली चलती रहती है। नॉर्मल जिंदगी भी जीनी होगी इन धासु आगे, धासु या उसके भाई वाले लोगों को, तो उसके लिए भी उनको मैनेजमेंट करनी पड़ेगी। मैंने पिज़्ज़ा स्टोर खोला, मैंने एक बार अच्छे से डिलीवर किया, एक बार अच्छे से मैनेजमेंट करी, क्या मेरा टास्क कंप्लीट हो गया? उसके बाद मुझे दोबारा मैनेजमेंट करने की जरूरत नहीं है। एक बार तुम्हारा नाम बन गया, गुडविल बन गई, अगली बार अगर मान लो उनको सामने मतलब कस्टमर्स को वो चीज़ नहीं मिले ना जो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो वो बोलेंगे भैया इनका तो लक चल गया था, पिछली बार ही ठीक था, अब तो नहीं आएंगे इनके स्टोर पे, बस ये ऐसी बकवास वो बनाते हैं। ऐसा ही होगा ना। तो मैनेजमेंट एक ऐसी चीज़ है जो आपको कंटिन्यूसली करनी पड़ती है, back to back, it's a never ending process. हाँ, हो सकता है वो पूरी प्रोसेस है एक, तो उसका लास्ट स्टेप हो, फिर उसके बाद आपको फिर से शुरू करना पड़े। तो it's a circle में चलने वाली चीज़ की प्लानिंग हुई, ऑर्गेनाइजिंग हुई, स्टाफिंग हुई, डायरेक्टिंग हुई, कंट्रोलिंग हुई, फिर से आपने प्लानिंग स्टार्ट कर दी है, ठीक है। तो management is a never ending process, it's a continuous process. Group activity, अब भाई धासु की शादी थी, क्या अकेले धासु ने काम किया? नहीं, उसने काम किया, उसके घर वालों ने काम किया, आस पड़ोस वालों ने काम किया, केटरर्स ने काम किया, हलवाई ने काम किया, बैंकेट हॉल वालों ने काम किया। तो बहुत सारे लोगों के कंबाइंड एफर्ट्स की वजह से मैनेजमेंट कंप्लीट हो पाया। अगर धासु सबको बता देता कि ऐसे करना है, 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 लेकिन कोई उसकी बात नहीं सुनता, कोई उसकी बात को फॉलो नहीं करता, तो क्या धासु की शादी सक्सेसफुली हो पाती? नहीं हो पाती। तो धासु की शादी एक ग्रुप एक्टिविटी की वजह से, मतलब ग्रुप एफर्ट्स की वजह से कंप्लीट हो पाई। Then है डायनामिक फंक्शन। ये बोलते हैं कि ऐसा नहीं है एक बार मैनेजमेंट जिस एनवायरनमेंट में डेवलप हो जाए वो वैसे ही रहती है, नहीं। मैनेजमेंट तब भी होती थी जब हम पैदा नहीं हुए थे, मैनेजमेंट तब भी होती थी जब हम पैदा हुए, मैनेजमेंट तब भी हुई जब हम थोड़े बड़े हुए, स्कूल में एडमिशन हुआ, मैनेजमेंट तब भी हुई जब तुम लोग 12th class में हो, और मैनेजमेंट तब भी होएगी जब तुम्हारे बच्चे 12th class में होंगे। तो मैनेजमेंट चलती रहती है, ठीक है। That's the one thing कि it's a continuous process, it's a never ending process. लेकिन at the same time never ending होने के साथ साथ ये वक्त के साथ अपने आप को बदलती भी रहती है। डायनामिक का मतलब होता है जब आप अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को चेंज करते रहते हो।
मैनेजमेंट क्यों तब भी सक्सेसफुल थी, आज भी सक्सेसफुल है, कल भी रहेगी, क्योंकि इसने वक्त के साथ बदलना सीखा है। जो इंसान वक्त के साथ बदलता रहता है तो वो हमेशा खुश रहता है। Like there was this girl in my class, मेरी बेंचमेट ही थी, अब मैं उसका नाम नहीं लूँगी वरना बहुत मारेगी मुझे अगर उसने वीडियो देख ली तो। अब वो ना आई थी किसी और स्कूल से हमारे स्कूल में इलेवेंथ क्लास में, ठीक है। अब वो दूसरे स्कूल से आई थी तो वो उस स्कूल में बचपन से पढ़ी थी, आईपीएस स्कूल से आई थी वो डीपीएस में। अब पेरेंट्स ने डलवा दिया कि डीपीएस ज़्यादा अच्छा स्कूल है तो डाल देते हैं इसको। वो बचपन से आईपीएस में पढ़ी थी तो उसके सपने सारे आईपीएस से कनेक्टेड थे, उसको बचपन से आईपीएस में बड़ा फील आता था और अचानक से वो डीपीएस में आ गई। She used to crib the whole day, like पूरा टाइम, यहाँ पे तो ये भी नहीं है, यहाँ पे तो वो भी नहीं है, यहाँ पे तो ये भी नहीं है, यहाँ पे तो ये है, वो है, वो है। और वो मेरी बेंचमेट थी और मेरी बेस्ट फ्रेंड मेरे जस्ट पीछे बैठती थी और जब भी वो क्रिबिंग स्टार्ट करती थी I used to be like you, अपनी बेस्ट फ्रेंड को देखती थी, हम एक दूसरे को लुक देते थे कि अब फिर से शुरू हो गई है क्रिबर हमारी, और फिर हम हंसने लग जाते थे। तो बेसिकली क्या था कि यहाँ पे जो मेरी फ्रेंड थी, मतलब मेरी जो बेंचमेट थी, वो उसने स्कूल तो चेंज कर लिया लेकिन उसने अपने आप को उसके अकॉर्डिंग बदला नहीं, जिसकी वजह से वो हमेशा क्रिब करती रही, अच्छे से खुश रह, रह ही नहीं पाई नए स्कूल में। चाहती तो वो हमारे साथ बहुत ज़्यादा खुश रह सकती थी, जो लेटली वो रह भी रही थी, लेकिन वो इनिशियली जब आई थी तो वो बिल्कुल खुश नहीं रहती थी। क्यों? क्योंकि वो अडेप्ट नहीं कर पा रही थी। तो अगर आपको अडेप्ट करना नहीं आता तो कहीं ना कहीं आप अनसेटिस्फाइड रहते हैं हमेशा। तो आपको खुश रहना है, आपको अपने काम अच्छे से बनाने हैं, आपको हमेशा अपनी ज़िंदगी पीसफुल रखनी है, तो आपको थोड़ा सा अडेप्ट करना आना चाहिए, ठीक है। सो डायनेमिक फंक्शन मतलब वक्त के साथ, एनवायरनमेंट के साथ अपने आप को बदलते रहना। फिर है इनटैंजिबल फोर्स। देखिए जैसे ये एक पेन है, ठीक है, वैसे तो ये डिजिटल पेन है, जैसे कि ये मेरी वाटर बॉटल है जो कि मैंने नई नई ली है, ठीक है, और जैसे कि ये वॉच है। अब ये सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं, राइट, दिखाई दे रही हैं, आप इनको फील कर सकते हैं, फिजिकल एग्जिस्टेंस है इनकी। बट क्या आप मैनेजमेंट को फील कर सकते हैं कि मैनेजमेंट यहाँ पे पड़ी हुई है, मैनेजमेंट दिख रही है, एक बॉक्स में रखी हुई है, जाओ वहां से थोड़ा सा मैनेजमेंट निकाल के आओ, उस ड्रॉर के अंदर मैनेजमेंट पड़ा हुआ है निकाल के आओ, क्या ऐसा होता है? सुना है कभी आपने? नहीं होता है। मैनेजमेंट की फिजिकल आइडेंटिटी नहीं है, आप उसे समवॉट फील कर सकते हैं कि यहाँ पे इस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में मैं आई, मुझे सब कुछ बहुत सिस्टमैटिक तरीके से देखा तो मुझे लगा यहाँ की मैनेजमेंट अच्छी है, लेकिन मैंने उसे देखा नहीं अपनी नेकेड आईज से कि वो कहीं रखी हुई थी, उसकी कोई फिजिकल आइडेंटिटी थी नहीं, मैनेजमेंट की कोई फिजिकल आइडेंटिटी नहीं होती। तो ये बोलते हैं it's an intangible force, जिसे आप वैसे नेकेड आईज से देख नहीं सकते, but you can feel its existence. क्यों? क्योंकि हर एक, अगर हर एक चीज़ सिस्टमेटिक तरीके से दिखेगी तो आपको पता समझ में आ जाएगा कि हाँ सब कुछ सही से चल रहा है, ठीक है। तो it's a goal oriented process, मतलब गोल से एसोसिएटेड होती है, गोल्स को ध्यान में रखते हुए मैनेजमेंट की जाती है। फिर उसके बाद परवेसिव, मतलब हर एक लेवल के इंसान को, हर एक टाइप की ऑर्गेनाइजेशन को, हर एक डिपार्टमेंट को ये पर्टिकुलर चीज़ करनी पड़ती है। मल्टी डायमेंशनल मतलब इस ये बहुत अलग अलग डायमेंशंस में फैली हुई है, चाहे वर्क की बात कर लो, पीपल की बात कर लो या ऑपरेशन की बात कर लो। कंटिन्यूस प्रोसेस मतलब ये खत्म कभी खत्म नहीं होती, it's never ending process. Group activity बहुत सारे लोगों के कंबाइंड एफर्ट से मिलकर बनती है।
Dynamic function, it has to keep on changing with the changing environment. और इंटैंजिबल फोर्स मतलब जब आप इसे देखने की कोशिश करते हैं तो नेकेड आई से आप इसको फिजिकली देख नहीं पाते हैं ये, बट आपको फील ज़रूर हो जाती है, ठीक है। तो ये हैं कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमारे मैनेजमेंट के। क्यों ना अब इसका थोड़ा सा हम वो पढ़ लें। Management is a goal-oriented process. An organization has a set of simple and clearly stated goals which are the basic reason for its existence. हर एक ऑर्गेनाइजेशन के कुछ सिंपल और बेसिक गोल्स होते हैं जिसकी वजह से वो एग्जिस्टेंस में आती है। जब मैंने पिज़्ज़ा वो खोला था जॉइंट, तो मेरा क्या वो था कि भैया फ्री में पिज़्ज़ा खाने को मिल जाएगा, ठीक है। बट उसके अलावा मेरा ये गोल था कि मुझे पैसे कमाने को मिलेंगे, मैं अपना नाम बनाऊंगी, लेडी ऑन्टरप्रनोर्स में मेरा नाम आएगा, विमेन ऑन्टरप्रनोर्स में मेरा नाम आएगा। तो वो मेरे कुछ गोल्स थे, अगर मुझे उन्हें अचीव करना है तो मुझे मैनेजमेंट परस्यू करनी ही पड़ेगी। Management unites the efforts of individuals and the organization towards achieving these goals. Management क्या करती है, हर एक इंसान जो ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा होता है, जो अपने खुद के अलग-अलग गोल्स लेके ध्यान में आता है ऑर्गेनाइजेशन में, उन सब के एफर्ट्स को कंबाइन करके वो ग्रुप गोल की टूवर्ड्स ले जाने की कोशिश करती है। Management is all pervasive. Management is common to all the organization, whether economic, social or political. Management is applicable for a government company, school, private company or an NGO. ये बोलते हैं चाहे गवर्नमेंट कंपनी है, चाहे ऑर्गेनाइजेशन है, कोई एनजीओ है, कुछ भी हो, हर एक जगह मैनेजमेंट अप्लाई होगी होगी। और एट द सेम टाइम आपको यहाँ पे लेयर्स वाली बात भी लिखनी है कि चाहे टॉप लेवल है, चाहे मिडिल लेवल है, चाहे लोअर लेवल है, हर एक जगह मैनेजमेंट अप्लाई होगी। Management is multi dimensional. It's a group, it's a complex activity that has three main dimensions. Management of work मतलब काम का मैनेज, काम को मैनेज करना, लोगों को मैनेज करना और ऑपरेशंस को मैनेज करना। Then there is management is a continuous process. It's a series of continuous composite but separate functions performed by all managers all the time. ये बहुत सारे steps से मिलके बनती है, लेकिन बार-बार चलती रहती है, कभी रुकती नहीं है। It's a group activity. All the individuals in the organization contribute towards achieving the goal set by the organization. Organization के जो सेट गोल्स होते हैं उनको पूरा करने के लिए ग्रुप मतलब जितने भी ऑर्गेनाइजेशन के लोग होते हैं वो कंबाइंड एफर्ट्स लगाते हैं। Management is a dynamic function, it has to adapt itself to the changing environment. अगर इसको अपने आप को हमेशा न्यू रखना है तो इसको कहीं ना कहीं चेंजिंग एनवायरनमेंट के साथ अपने आप को अडेप्ट कराते हुए चलना पड़ेगा। Uh, management is an intangible force, it cannot be seen but its presence can be felt from the way organization functions. इसकी प्रेजेंस को फील किया जा सकता है बट देखा नहीं जा सकता, और फील कैसे किया जा सकता है, जैसे ऑर्गेनाइजेशन काम कर रहा होता है उसके तरीके से, ठीक है। तो ये हैं कुछ इसके कैरेक्टरिस्टिक्स। फटाफट इनका स्क्रीनशॉट लो, मैं थोड़ा साइड हो रही हूँ। डन। चलो let's move to the next topic now, that's management objectives.
देखिए, ये बोलते हैं कि मैनेजमेंट सिर्फ एक ऑब्जेक्टिव्स के साथ एग्जिस्टेंस में नहीं आती, मैनेजमेंट के बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। लाइक like फिर से हम एग्जांपल लेते हैं हमारा पिज़्ज़ा वाला जॉइंट का, जो मैंने सोचा था खोलने के बारे में, ठीक है। अच्छा चलो, मैंने अगर पिज़्ज़ा जॉइंट खोल लिया तो आप में से कितने स्टूडेंट्स मुझे ऑर्डर देंगे बताना ज़रा, ताकि मैं थोड़ा सा सोचूं इस आइडिया के बारे में, क्योंकि मुझे फ्री में पिज़्ज़ा खाने को मिल जाएगा हर अगले दिन। That will be a big thing for me. So pizza joint खोलने के बारे में मैंने सोचा, तो मेरा क्या एक ही ऑब्जेक्टिव होगा क्या मैनेजमेंट को अप्लाई करते हुए? दे से नो। आपका सबसे पहला ऑब्जेक्टिव होगा आपकी ऑर्गेनाइजेशन सर्वाइव कर ले। भाई देखो, ऑलरेडी मार्केट में पिज़्ज़ा हट है, ऑलरेडी मार्केट में डोमिनोज है, ऑलरेडी मार्केट में बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो पिज़्ज़ा सप्लाई कर रहे हैं, बहुत सारे रेस्टोज हैं जो अपने यहाँ पे पिज़्ज़ा ऑर्डर कर मतलब ऑफर करते हैं लोगों को। तो मेरे पास इतना सारा कंपटीशन है, सबसे पहला ऑब्जेक्टिव तो मेरा यही रहेगा इस कंपटीशन को मैं सर्वाइव कर लूँ, कहीं ना कहीं मैं टिकी रहूँ मार्केट में, क्योंकि जो नए लोग आते हैं ना उनको क्रश क्रश करना ना सबसे ईजी होता है। आपको अगर किसी को ग्रो नहीं कर, करते हुए देखना है तो जब वो शुरू हुए हैं ना उसी टाइम उन्हें क्रश कर दो बस। एक बार अगर वो पनप गए, एक बार वो पौधे से बाहर निकल गए, तो फिर आप उन्हें क्रश नहीं कर पाओगे। तो अगर you don't want any seed to grow तो उसको वहीं पे ही हटा दो, वहीं पे उसे क्रश करने के बारे में सोचो, क्योंकि एक बार वो निकल गए फिर तो फिर वो आप बढ़ते चले जाएंगे। तो अगर मेरे को मेरे ऑर्गेनाइजेशन को सर्व मतलब आगे लेके जाना है तो पहले तो मेरा यही मेन मोटिव होगा कि out of all the competitors मैं अपने ऑर्गेनाइजेशन को इतना प्रोटेक्ट कर पाऊँ कि वो सर्वाइव कर ले समवॉट, ठीक है। तो मैनेजमेंट का फर्स्ट ऑब्जेक्टिव यही होगा कि ऑर्गेनाइजेशन को सर्वाइव करवा दो किसी भी तरह से। चलो, ये ऑब्जेक्टिव हमने अचीव कर लिया, ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव हमने अचीव कर लिया। अब हमारा सेकेंड ऑब्जेक्टिव क्या होगा कि यार सर्वाइव तो हो गया, थोड़े पैसे ही कमा लो, चार पैसे ही घर आ जाए, यही तो हम चाह रहे हैं। हम ऑर्गेनाइजेशन क्यों खोलते हैं, हम कोई भी बिजनेस क्यों खोलते हैं, ताकि हम प्रॉफिट कमा सके, राइट। तो सेकंड मेरा ऑब्जेक्टिव हो जाएगा प्रॉफिट कमाने का, और यही ऑब्जेक्टिव मतलब when I से मेरा ऑब्जेक्टिव होगा मतलब वो मैनेजमेंट का ऑब्जेक्टिव होगा, क्योंकि यहाँ पे मैं मैनेजमेंट देख रही हूँ। तो ऑर्गेनाइजेशन को पहले तो सर्वाइव करवा दो, सर्वाइव कर लिया उसने, वेल एंड गुड। उसके बाद तुम सोचोगे आमदनी तुम्हारे घर आने शुरू हो जाए तो तुम प्रॉफिट के बारे में सोचना शुरू करोगे। जब तुम प्रॉफिट के बारे में सोचोगे, अच्छा खासा तुमने प्रॉफिट कमा लिया है, अब तुम अच्छा खासा प्रॉफिट कमा ही रहे हो हर बार, तो तुम नेक्स्ट स्टेप क्या सोचोगे कि मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन को ग्रो करवा लूं।
मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन को क्या करा लूँ, ग्रो करवा लूँ। तो growth will be the next factor which you will think about. और मैनेजमेंट का भी यही रहता है कि पहले तो ऑर्गेनाइजेशन के सर्वाइवल के बारे में सोचें, सर्वाइवल हो गया तो चार पैसे घर आ जाएं, मतलब प्रॉफिट कमा लें, और चार पैसे जब हर बार घर आने लग गए तो क्यों ना एक स्टोर से दूसरा स्टोर बना ले, दूसरे से तीसरा स्टोर बना ले, तीसरे से चौथा बना ले और डोमिनोज की तरह पूरे इंडिया में फैल जाए। यही सोचेंगे ना। तो ऑर्गेनाइजेशन के मतलब मैनेजमेंट के जो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव होता है ऑर्गेनाइजेशन, उसके अंदर खुद ही तीन ऑब्जेक्टिव्स आते हैं। चलो ये तो हो गई ऑर्गेनाइजेशन की बात कि भैया मैनेजमेंट का एक ऑब्जेक्टिव रहेगा ऑर्गेनाइजेशन का सर्वाइवल, प्रॉफिट और ग्रोथ करवाना। अब बात करते हैं सेकंड चीज के बारे में। ये बोलते हैं कि ये ऑर्गेनाइजेशन हमने कहाँ खोली है, सोसाइटी के अंदर खोली है। ये जो पिज़्ज़ा वाला मैंने वो खोला है, कहाँ खोला है? सोसाइटी के अंदर। मुझे रिसोर्सेज कहाँ से मिल रहे हैं? सोसाइटी से मिल रहे हैं। मुझे जो भी रॉ मटेरियल्स हैं, लेबर जो मेरे यहाँ पे काम कर रही है, ऑर्डर्स जो आ रहे हैं कस्टमर्स के, पैसे जो आ रहे हैं, वो सब कहाँ से मिल रहा है? सोसाइटी से मिल रहा है। तो मैं अपना हर एक चीज़ कमा पा रही हूँ सोसाइटी की मदद से, अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल कर पा रही हूँ सोसाइटी की मदद से। अब क्या मैं सोसाइटी के बारे में नहीं सोचूंगी? अगर ये सोसाइटी ही कल नहीं रहेगी तो क्या मेरा ऑर्गेनाइजेशन चल पाएगा? बहुत सारे लोग इस चीज़ को स्किप कर देते हैं, थिंकिंग सोसाइटी के बारे में सोचना इज़ नॉट इंपॉर्टेंट. बट भाई सोसाइटी नहीं रहेगी तो तुम क्या कुछ बेच पाओगे? जैसे कोविड में हुआ था, जो शॉपकीपर्स थे वो रेडी थे शॉप्स पे आने के लिए, सामान बेचने के लिए, लेकिन कस्टमर्स ही नहीं आ रहे थे। सोसाइटी में कोई इंसान आगे आके वो ही नहीं कर रहा था कि हाँ मुझे कुछ चाहिए, तो क्या वो अपनी दुकान चला पा रहे थे? नहीं, उनको भी फोर्सफुली घर बैठना पड़ा, चाहे उनका मन नहीं भी था। तो तो ये बात मान के रखिए कि अगर आप और अपने ऑर्गेनाइजेशन को ग्रो करवाना चाहते हैं तो समवॉट आपको सोसाइटी को भी साथ में ग्रो करवाना पड़ेगा। सोसाइटी ग्रोथ करेगी तभी तो आप उतना वो कर पाओगे। अब भाई सोसाइटी में लोगों के पास पैसा ही नहीं है तो वो पिज़्ज़ा खाने आएंगे तुम्हारी स्टोर पे, तुम्हारा स्टोर चल पाएगा? तुम्हें चाहिए तुम्हारा स्टोर चले, तुम अच्छा खासा पिज़्ज़ा से पैसे कमा पाओ, तो लोगों के पास उतनी आमदनी होनी चाहिए कि वो तुम्हारे यहाँ से पिज़्ज़ा खाना अफोर्ड कर सके। तो सोसाइटी के बारे में भी साइमल्टेनियसली सोचना मैनेजमेंट का ऑब्जेक्टिव बनता है। थर्ड है हमारा पर्सनल। जो लोग आपके यहाँ पे काम करते हैं, जैसे अगर मैंने पिज़्ज़ा मतलब जैसे अपना स्टोर खोला है तो मैं बहुत सारे लोगों को हायर करूँगी ना, डो बनाने के लिए, वेजेस काटने के लिए, पैन को रिपेयर करने के लिए और व्हाटएवर स्टफ, ठीक है। तो मैंने बहुत सारे लोगों को हायर किया। अब अगर मैं इन लोगों को खुश नहीं रख पा रही, अगर मैं इन लोगों को उनका मनचाहा प्राइस नहीं पे कर पा रही हूँ, कॉम्पनसेशन नहीं दे पा रही हूँ, अगर वो मेरी वर्किंग एनवायरनमेंट में खुश नहीं है, मैं बहुत स्ट्रिक्ट बॉस हूँ, हर कभी क्रिप करती रहती हूँ, चिल्ला देती हूँ, बिना मतलब के डांट देती हूँ, मेरे अकॉर्डिंग चीज़ें ना हो तो मैं बहुत ही गंदा बिहेव करती हूँ, तो ऐसी एनवायरनमेंट में क्या कोई इंसान काम करना पसंद करेगा?
मैं अपने मन से अपनी हर एक चीज़ प्लान करे जा रही हूँ, उनकी बिल्कुल से ही नहीं ले रही, उनको बोलने का मौका ही नहीं देती, बस ऑर्डर्स वो करती हूँ और पास ऑन करती हूँ। तो ऐसे में वो लोग क्या मेरी ऑर्गेनाइजेशन में काम करना पसंद करेंगे? नहीं करेंगे। वो ऑर्गेनाइजेशन को जब ज्वाइन कर रहे होंगे वो लोग, उनके भी तो कुछ खुद के ऑब्जेक्टिव्स होंगे ना, उनके भी तो खुद के कुछ गोल्स होंगे ना, वो भी चाहेंगे ना हमें ऑर्गेनाइजेशन से ये मिले, ऐसा मिले, ताकि हम अपनी पर्सनल लाइफ में ये कर पाए। लाइक अगर मैं एमबी में काम कर रही हूँ, मेरे खुद के कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं जिन्हें मुझे अचीव करना है, तो अगर मेरे खुद के ऑब्जेक्टिव्स अचीव नहीं हो पा रहे होंगे, क्या मैं एमबी को उतना डेडिकेशन के साथ काम करके दे पाऊँगी? नहीं दे पाऊँगी। तो आपको मैनेजमेंट के चलते हुए पर्सनल गोल्स के बारे में भी सोचना पड़ता है, लोगों के बारे में, इंडिविजुअल्स के बारे में जो आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उनके बारे में सोचना पड़ता है। सो दे से कि भैया मैनेजमेंट के बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। फर्स्ट उसका ऑब्जेक्टिव होता है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, जिसमें वो सोचता है कि कैसे ऑर्गेनाइजेशन को सर्वाइव कराया जा सके and at the same time कैसे ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट कमा सके, मतलब सर्वाइवल के बाद प्रॉफिट कमाने की बात होती है, और उसके बाद प्रॉफिट कमाने के बाद कैसे हम उसे और ग्रो करवा सकें। ठीक है, जब ये चीज़ें पूरी होती हैं तो साइमल्टेनियसली हमारा एक वो चल रहा होता है सोशल ऑब्जेक्टिव, जिसमें हम बेसिकली सोसाइटी के वेलबींग के बारे में सोचते हैं, और उसके साथ ही साथ हम हमारे यहाँ पे जो लोग काम कर रहे होते हैं, पर्सनल जो काम कर रहे हैं, उनके बारे में भी सोचते हैं कि वो भी कुछ अच्छा अचीव कर सकें। ठीक है, तो management objectives, organisational, social and personal, यहाँ पे इसकी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। It says organisational objectives can be divided into survival, profit and growth. Survival में they write earning enough revenues to cover cost, मतलब एटलीस्ट ब्रेक इवन पॉइंट पे तो पहुंच गए हैं हम। ब्रेक इवन पॉइंट समझते हैं ना आप, अगर कोई चीज़ आपने दस रुपए में बनाई है, मतलब उसको बनाने की कॉस्ट अगर आपको दस रुपए पड़ी है, तो वो एटलीस्ट दस रुपए में तो बिके, मतलब ये वो सिचुएशन है जहां आपका नो प्रॉफिट नो लॉस वाली चीज आई है, नो प्रॉफिट नो लॉस वाली चीज आई है, इसको बोलते हैं break even points, no profit no loss. ठीक है, तो पहला तो सर्वाइवल ही मेन मोटिव हो जाता है। उसके बाद होता है कि भैया कॉस्ट कवर हो गई और साथ में कुछ एडिशनल प्रॉफिट कमा लिया, तो ये होता है सेकंड वो। और उसके बाद होता है ग्रोथ, मतलब फ्यूचर प्रोस्पेक्ट को ध्यान में रखते हुए जो हम करते हैं। सर्वाइवल में they write earning enough revenues to cover cost, management by taking positive decisions with regard to different business activities ensure survival of business for long term. लंबे समय के लिए बिजनेस का सर्वाइवल इंश्योर करता है मैनेजमेंट। प्रॉफिटेबिलिटी में ये लिखते हैं earning adequate profits in order to survive and growth. Profits provide a vital incentive for the continued successful operation of the enterprise. Growth में लिखते हैं growth indicates how well it exploits the potential opportunities. Growth of a business can be measured in terms of sales volume increase, number of employees, products etcetera. मतलब प्रोडक्ट्स में भी अगर बढ़ोतरी हो रही है तो वो भी आपकी ग्रोथ में ही काउंट की जाएगी।
ठीक है, तो ये हो गए आपके organisational objective. Second social objective में they write it is to provide quality products at reasonable rates. आप क्वालिटी प्रोडक्ट्स अपनी सोसाइटी को दे रहे हो रीजनेबल रेट्स में, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कर रहे हो, मतलब किसी भी तरीके से आप सोसाइटी की मदद कर पा रहे हो। For disadvantage sections of the society to provide basic amenities like, uh, schools, creches to employees and by using environmental friendly methods of production. Society की मदद करना किसी भी वे में, चाहे पोल्यूशन ना फैला रहे के, मतलब पोल्यूशन भी नहीं फैलाती अगर कोई इंडस्ट्री, तो वो भी सोसाइटी की इन अ वे मदद ही कर रही है ना। देन है पर्सनल ऑब्जेक्टिव, इसमें ये बोलते हैं includes meeting the financial needs like competitive salaries and perks and social and safety needs of the employees like basic amenities, peer recognition etcetera. अगर कोई एम्प्लॉय अच्छे से काम करके दिखा रहा है तो उसकी रिकग्निशन करा दो, उसकी अप्रिसिएशन करा दो, प्रेज कर दो, दो अच्छे वर्ड्स बोल दो उनके बारे में, लोगों से तालियां बजवा दो, लोगों को उतनी सही सैलरी दो कि उनका जीवन आराम से निकल जाए। जैसे अभी ना इंस्टाग्राम पे उस दिन मैंने देखा एक बंदा बहुत वायरल हुआ है, वो क्या बोल रहा था, उसने बोला कि कोविड के चलते हुए कि मेरी सैलरी इतनी नहीं होती कि मैं अपना घर का खर्चा पूरा वो कर सकूं, घर का रेंट अफोर्ड कर सकूं। तो उसने क्या किया, ऑफिस में जो उसकी डेस्क थी ना उसके नीचे ही वो अपना सारा सामान ले आया और वहीं बिस्तर लगा के वो सो रहा था। तो उसकी एक वीडियो क्लिप है जो वायरल हुई है बहुत बुरी तरीके से, मतलब सब लोग देख रहे हैं और पहचान रहे हैं कि भैया ये लड़का है जिसको, अ, इतना अच्छा पैसा नहीं मिलता था कि वो रेंट भी अफोर्ड कर सके। तो यस, आपको वो चीज़ नहीं करनी है, पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स के चलते हुए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये, अ, चीज़ ना हो पाए, ठीक है। अच्छा देखो, पता है सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है पढ़ने का, जो भी आप देख रहे हो, नो मैटर आप उसे कहीं पे भी देख रहे हो, जैसे बहुत लोग बोलते हैं इंस्टाग्राम पे बहुत टाइम वेस्ट होता है, लेकिन समटाइम्स ना इंस्टाग्राम को अगर आप थोड़ा सा अच्छे से एक्सप्लोर करो ना, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने का भी मौका मिलता है। मुझे बिजनेस के बहुत सारे आइडियाज़ इंस्टाग्राम से मिलते हैं, मुझे बिजनेस की बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें इंस्टाग्राम की मदद से पता चलती हैं। जिस बिजनेस पे मैं रिसर्च कर रही हूँ उसकी बारीकी से बारीकी इन्फॉर्मेशन मुझे रील्स के थ्रू मिलती है। इंस्टाग्राम पे I have followed certain person जो उस पर्टिकुलर बिजनेस में इन्वॉल्व है और उनकी छोटी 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 वीडियोज़ रील से मुझे पता लगता है अरे ये भी है, ये भी है, ये भी है, ऐसी भी चीज़ होती है, ये भी होती है। तो अगर आप अच्छे से अपने टाइम को यूटिलाइज करना चाहते हैं ना, मतलब देखो वैसे तो ये social media in a way time waste करते ही हैं, लेकिन अगर आपको पता है कैसे उसे प्रोडक्टिवली इस्तेमाल किया जा सकता है तो आपके लिए वो प्लेटफॉर्म अच्छा हो सकता है। बट शर्तें आप वैसा करो, ये नहीं कि फालतू फालतू रील्स में ही अपना वो करते रहो। वैसे मुझे ये बोलने का बिल्कुल अधिकार नहीं है क्योंकि मैं खुद भी बनाती हूँ, तो कोई बच्चा नीचे लेके ना दे मैडम आप खुद जो बनाती हो, but still I feel like ठीक है मस्ती के लिए जो भी करते हो, but at the same time do not waste your time like बहुत ज़्यादा ऑन सच थिंग्स। अगर आप उसको अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हो तो ही करो, ठीक है। चलो बहुत ज्ञान की बातें हो गई, आगे चलते हैं अपन।
नेक्स्ट है हमारा importance of management. यहाँ हम पढ़ेंगे ऐसे ऐसे पॉइंट्स जिनमें हमें पता चलेगा कि मैनेजमेंट क्यों ज़रूरी होता है। क्योंकि मैंने बहुत पहले एक लाइन बोली थी कि मैनेजमेंट बहुत तामझाम वाली चीज़ है, बहुत एफर्ट्स लगते हैं मैनेजमेंट में। तो कोई भी इंसान क्यों मैनेजमेंट करे, क्यों ज़रूरी है ये चीज़, वो हम सीखेंगे यहाँ पे इन स्टेप्स की मदद से। In particular importance of management में पांच पॉइंट्स हैं, एक एक करके हम सारे पॉइंट्स पढ़ेंगे, starting with this one, achieving group goals. देखिए, सबसे पहले तो हमें ये जान लेना चाहिए ग्रुप गोल का मतलब क्या होता है। जब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्टेंस में आती है तो वो अपने के लिए कुछ सपने देखती है। लाइक like अगर मैंने वो पिज़्ज़ा वाला एग्जाम्पल देखा था तो मैंने उसमें अपने लिए सपना देखा था कि मुझे अपने ऑर्गेनाइजेशन को ग्रो करवाना है, मुझे इसके बहुत सारे ब्रांचेस बनवाने हैं, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है। तो ये क्या थे? ये मेरे इंडिविजुअल सपने नहीं थे, ये मेरे ऑर्गेनाइजेशन के देखे हुए सपने थे। मतलब ऑर्गेनाइजेशन को मुझे कहाँ लेके जाना है। जब Magnet Brains एग्जिस्टेंस में आया था तो उसका सपना था उसे एडटेक कंपनी बनना है, बड़े वाला, विशाल वाला, राइट। तो अब ये किसी इंडिविजुअल का सपना नहीं था। आपको हो सकता है डाउट हो कि यार ये तो बॉस ने सपना देखा होगा ना, पंकज सर ने देखा होगा, नीरज सर ने देखा होगा, या फिर वो पिज्जा वाले एग्जाम्पल में मैंने देखा होगा। नहीं, ये मैंने अपने लिए पर्सनल सपना नहीं देखा है, ऑर्गेनाइजेशन के लिए सपना देखा है। तो ऑर्गेनाइजेशन के जो सपने होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन की जो उम्मीदें होती हैं, उनके जो गोल्स होते हैं, उसको हम बोलते हैं ग्रुप गोल्स। तो ये मैनेजमेंट हमारी मदद करता है ग्रुप गोल्स को अचीव करने में। सबसे पहले तो याद करो वो डेफिनेशन जो मैनेजमेंट की मैंने पढ़ाई थी आपको, उसमें क्या लिखा हुआ था कि मैनेजमेंट की मदद से, मैनेजमेंट एक प्रोसेस है जिसकी मदद से हम ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर पाते हैं इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। पढ़ा था ना? तो बस वही सेम चीज़ को उठा के हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंस बना दिया है कि ऑर्गेनाइजेशन के जो सपने हैं अगर उन्हें आपको अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से अचीव करना है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजमेंट को बहुत अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट करें। ठीक है, तो मैनेजमेंट को ढंग से इम्प्लीमेंट करोगे तो तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन के जो ग्रुप गोल्स हैं उन्हें तुम अचीव कर पाओगे एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली। सेकेंड है, it creates a dynamic organisation. Dynamic का मतलब क्या होता है? जो वक्त के साथ बदलता रहे, कभी भी स्टैग्नेंट ना हो, मतलब कहीं पे भी खड़ा ना रहे कि भैया नहीं इसके आगे मैं मूव नहीं कर सकता because I am not able to adapt to the environment. नहीं, आपको हमेशा एनवायरनमेंट के साथ अडेप्ट करते रहना चाहिए, आपको हमेशा अपने आप को बदलते रहना चाहिए अपने अराउंड वाली चीज़ों के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं मदद करता है, मैनेजमेंट कहीं ना कहीं मदद करता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को अपडेटेड रखने में या फिर उसको अपने एनवायरनमेंट के साथ बदलते रहने में, अब बदलते मतलब एनवायरनमेंट जैसे बदल रहा हो उसके अकॉर्डिंग ऑर्गेनाइजेशन को भी बदलाव लाना चाहिए। ऐसा इस चीज़ में मैनेजमेंट मदद करता है। कैसे करता है देखो, मैनेजमेंट खुद क्या है, एक डायनामिक फंक्शन है, ठीक है, एक डायनामिक चीज़ है जो हमेशा इवॉल्व होती रहती है। 1990 में हम जैसे मैनेजमेंट करते थे, शायद आज की डेट में हम वैसा मैनेजमेंट नहीं करते, बट हम मैनेजमेंट स्टिल कर रहे हैं। तो मैनेजमेंट जब अपने आप को ही इवॉल्व करता रहता है तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन में अगर हम इस मैनेजमेंट को ले आएंगे तो ऑर्गेनाइजेशन भी इसके साथ इवॉल्व नहीं करेगा, वो भी डायनामिक नहीं होगा, वो भी अपने एनवायरनमेंट के साथ नहीं बदलेगा, बिल्कुल बदलेगा। तो मैनेजमेंट मदद करता है डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन बनाने में। It helps in development of society. Management के जब हम गोल्स पढ़ते हैं, जब ऑब्जेक्टिव्स पढ़ते हैं, तो उसमें मैंने अभी जस्ट आपको पढ़ाया था एक सोशल ऑब्जेक्टिव, जिसमें मैंने आपको बताया था कि मैनेजमेंट वाले लोग ना सिर्फ ये सोचते हैं कि हम ऑर्गेनाइजेशन का भला करें, ऑर्गेनाइजेशन में जो लोग काम कर रहे हैं उनका भला करें, बल्कि ये भी सोचते हैं कि किस तरीके से हम इस सोसाइटी से जो रिसोर्सेज ले रहे हैं, इस सोसाइटी से जो मदद ले रहे हैं, उसे हम रिटर्न बैक करें। तो कहीं ना कहीं मैनेजमेंट सोसाइटी के बारे में भी सोचता है। एक अच्छा मैनेजमेंट तभी वर्क करता है जब वो सोसाइटी के वेलबींग के बारे में भी सोचे, साइमल्टेनियसली वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स के बारे में सोच रहा हो जब, ठीक है। Helps in achieving personal objectives. अभी मैंने आपको ऑब्जेक्टिव्स में पर्सनल वाला या पर्सन वाला भी पढ़ाया था, राइट। उसमें मैंने क्या बताया था कि मैनेजमेंट सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स के बारे में नहीं सोचता, बल्कि इंडिविजुअल के गोल्स के बारे में भी सोचता है। जैसे अगर magnet brains का एग्जाम्पल लूँ, अगर magnet brains सिर्फ और सिर्फ ये सोचता कि नहीं magnet brains की तरक्की होनी चाहिए, इंडिविजुअल टीचर को कोई वो देने की जरूरत नहीं है, तो ऐसे में क्या इंडिविजुअल टीचर्स यहाँ पे टिकते? क्या वो अपना हंड्रेड परसेंट देते? नहीं देते। उनको लगता है यार इस ऑर्गेनाइजेशन को तो हमारी पड़ी नहीं है, इसको बस अपने सपनों से मतलब है, हमारे सपने तो कुछ से, कुछ मायने नहीं रखते। तो ऐसे में वो ऑर्गेनाइजेशन छोड़ के चले जाते या ऑर्गेनाइजेशन को अपना हंड्रेड परसेंट नहीं देते। तो इसलिए अगर आपको चाहिए आपकी ऑर्गेनाइजेशन तरक्की करे, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में हर एक इंडिविजुअल बहुत अच्छे तरीके से काम करे, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उन इंडिविजुअल्स को ऐसा फील कराएं कि ये ऑर्गेनाइजेशन उनसे बिलोंग करती है, ये ऑर्गेनाइजेशन उनके बिना कुछ भी नहीं है। और मैनेजमेंट यही चीज़ फील कराने में मदद कराता है, ये इंडिविजुअल्स को सेटिस्फाइड रखता है, ये इंडिविजुअल्स को समझाता है कि बेटा देखो तुम्हें अगर अपने पर्सनल गोल्स अचीव करने हैं ना, तुम्हें ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स अचीव करवाने पड़ेंगे। अगर मुझे बीइंग अ टीचर फेमस होना है ना, तो मुझे magnet brains पे अपनी उतनी डेडिकेशन से काम करना पड़ेगा, ठीक है। It's like यहाँ पे ना टू वे बेनिफिट्स होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन का भी भला होगा, इंडिविजुअल का भी भला होगा, और ये दोनों साथ चलते हैं। यूं नहीं होता कि इसका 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 भला होता जाए, इसका कोई भला ना हो, कि इंडिविजुअल तो लेता जाए लेता जाए, सैलरी ले ले, पर्क्स ले ले, इंसेंटिव्स ले ले, ये ले ले, और ऑर्गेनाइजेशन बैंकरप्सी में चला जाए। ऐसा सही नहीं है ना, वो तो चीज़ गलत हो जाएगी ना। तो इसलिए पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स को भी अचीव करने में कहीं ना कहीं मदद होती है। इंक्रीजेज एफिशिएंसी, जब मैनेजमेंट पिक्चर में आता है तो वेस्टेज कम होती है, क्योंकि मैनेजमेंट में हम हर एक चीज़ प्लान करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं, स्टाफिंग करते हैं, डायरेक्ट करते हैं जब ज़रूरत पड़ती है, कंट्रोल मतलब मॉनिटरिंग, सुपरविजन भी रखते हैं। तो ऐसे में आप ये बताइए, क्या कोई इंसान गलती कर सकता है क्या? गलती करेगा भी तो क्या उसको हम करेक्ट नहीं करेंगे? डेविएशन जब आती है कंट्रोलिंग में, आ, अभी I don't know आपको पता भी होगा इसके बारे में कि नहीं पता होगा, कंट्रोलिंग में बेसिकली हम ये देखते हैं कि जो हमने सोचा था और जो हमने अचीव किया है उसमें कितना डिफरेंस है और क्या हम उस डिफरेंस को खर-, मतलब ख़त्म कर सकते हैं क्या। तो बेसिकली हमने वहाँ पे क्या देखा कि वेस्टेज ज़्यादा तो नहीं हो रही एक्सपेक्टेशन से, अगर हो रही है तो कुछ कोर्स ऑफ एक्शन हमें चेंज करना पड़ेगा। कोर्स ऑफ एक्शन आप चेंज करेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी वेस्टेजेस रिड्यूस होंगी और आप एफिशिएंसी लेवल गेन कर पाएंगे। तो मैनेजमेंट बेसिकली मदद करता है किसी भी इंडिविजुअल को गलतियाँ कम करने के लिए, वेस्टेज कम करने के लिए, और वेस्टेज कम जब होती है तो कम कॉस्ट के साथ ज़्यादा आउटपुट डिराइव होता है, जिसके कारण आप एफिशिएंसी लेवल अचीव कर पाते हैं। ठीक है, so achieving group goals creates dynamic organization, helps in development of society, helps in achieving personal objectives or increases efficiency are the 5 points of importance of management. Now let's discuss यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। It says management helps in achieving group goals. Management creates teams and coordinates with individuals to achieve individual goals, uh, along with the organizational goals. ये कहीं ना कहीं individuals को एक साथ मिलाती है, उनको ये समझाती है कि बेटा देखो, Magnet Brains में जैसे अगर एग्जांपल लूँ, साइंस वाले फैकल्टीज, कॉमर्स वाले फैकल्टीज, आर्ट्स वाले फैकल्टीज, ये फैकल्टीज, वो फैकल्टीज, सबको साथ मिला के बिठाया, बोला देखो आपस में कंपटीशन नहीं करना है, हमें मिलके Magnet Brains को आगे लेके जाना है। तो हम सबके इंडिविजुअल एफर्ट्स को कंपाइल करके कोऑर्डिनेशन बिठा के हम लोगों के बीच में Magnet Brains के गोल्स को अचीव करवाने की मदद की जा रही है। Increases efficiency. Management increases efficiency by using resources in the best possible manner to reduce the cost and increase productivity. Management कहीं ना कहीं एफिशिएंसी अचीव मतलब इंक्रीज कराता है। कैसे कराता है? रिसोर्सेज को बेस्ट पॉसिबल वे में यूज करवा के, रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करा के और कम कॉस्ट में ज़्यादा प्रोडक्टिविटी डिराइव करा के। Creates a dynamic organization. Management helps the employees overcome their resistance to change and adapt to as per the changes. Okay, ये वाला पॉइंट मैंने थोड़ा सा स्किप कर दिया। मैनेजमेंट कहीं ना कहीं ना जो लोग ऐसे होते हैं ना जिनको चेंज पसंद नहीं होता, लाइक मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले एग्जाम्पल दिया था अपनी फ्रेंड का जिसको चेंज पसंद नहीं था, जिसने स्कूल स्विच किया था तो उसके लिए बहुत ज़्यादा वो हो गई थी, प्रॉब्लम हो गई थी। एक्चुअली ना ये हम सबके साथ होता है कहीं ना कहीं। Uh, पहले I used to live in Haryana, then we move to Bhopal, ठीक है। तो जब हम यहाँ आ रहे थे ना तो मुझे ऐसा लग रहा था मेरी लाइफ का एक बहुत मेजर पार्ट छूट के आ रहा है, मतलब मुझे बिल्कुल मन नहीं था मुझे यहाँ पे आने का, क्योंकि मुझे लगता था मेरी लाइफ वहाँ पे है। तो ये मेरे लिए क्या हो रहा था, मेरे लिए चेंज हो रहा था, और उस चेंज को मैंने थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट करने की भी कोशिश की थी। मैंने भी अपनी मॉम को समझाया था, मम्मी क्यों जा रहे हैं, मेरे सारे दोस्त यहाँ पे हैं, let's not go there, but कोई माना नहीं तो मुझे आना पड़ा। बट आना पड़ा तो कहीं ना कहीं मेरा फ़ायदा भी तो हुआ ना, मुझे इवोल्यूशन में मदद मिली। शायद मैं वो सब चीज़ें नहीं अचीव कर पाती अगर मैं वहाँ रहती, और शायद मैं Magnet Brains पे पढ़ा भी नहीं रही होती अगर मैं हरियाणा में होती, राइट। तो ऐसे में आप जब भी चेंज लाते हैं, मैं ये नहीं बोल रही कि चेंज हमेशा आपके लिए अच्छा होता है, लेकिन एक अच्छा चेंज आपको कहीं ना कहीं लाइफ में बेटर वे में लेके जाता है। ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी सेम चीज़ें हैं। ये सारी चीज़ें ना जो पर्सनल लाइफ से कनेक्टेड होती है ना, सेम ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी मूव करती हैं समटाइम्स, क्योंकि अल्टीमेटली ऑर्गेनाइजेशन भी तो क्या है, एक आर्टिफिशियल ह्यूमन बीइंग ही तो है, ह्यूमन बीइंग नहीं बोल सकते, आर्टिफिशियल पर्सन ही तो है। क्रिएट्स डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन, तो बेसिकली जो भी लोग चेंजेस को रेसिस्ट करते हैं उनको थोड़ा सा मदद करते हैं उन उन रेसिस्टेंस से ओवरकम करने के लिए और थोड़ा सा अडेप्ट करने के लिए। Achieving personal objectives through motivation and leadership management helps the individuals in achieving personal goals while working towards organizational objectives. जिस इंसान को लगता है कि यार यहाँ मैं थक रहा हूँ, यहाँ इससे ज़्यादा मुझसे नहीं हो पाएगा, जैसे कई कई बार होता है ना, हम लोग को लगता है हमारी यही क्षमता है, इसके बियॉन्ड हम नहीं जा सकते, तो सामने वाले को ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है कि नहीं यार you can do like better than this, थोड़ा सा आगे बढ़ो, थोड़ा सा आगे बढ़ो। कई बार हम अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करते हैं कि ये हमारी बाउंड्री लाइन है, इसके बियॉन्ड हमसे नहीं हो पाएगा, तो सामने वाला जब हमें समझाता है तो हम थोड़ी सी अपने अंदर की शक्ति जगाते हैं और आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, और जैसे आगे बढ़ते हैं तो हमें भी समझ में आता है नहीं यार हम तो इससे बेटर कर सकते थे। तो एम्प्लॉयज़ के साथ भी कुछ ऐसा ही किया जाता है मैनेजमेंट द्वारा। मैनेजमेंट उन्हें मोटिवेट करती है, डायरेक्ट करती है, लीड करती है और उनको उस लेवल तक लेके जाती है जहां पे वो अपने लेवल के बहुत बियॉन्ड जा चुके होते हैं। ठीक है। Development of society. Management helps in development of society by producing good quality products, creating employment opportunities and adopting new technologies. Management मदद करती है सोसाइटी की डेवलपमेंट में, uh, कैसे अच्छे क्वालिटी के प्रोडक्ट्स बना के। देखो इनका मेन गोल होता है कम कॉस्ट में ज़्यादा आउटपुट डिराइव करना, लेकिन मक्कारी करके नहीं। ये चीज़ आप मक्कारी करके भी कर सकते हो। कैसे? भैया मुझे कॉस्ट कम करनी थी, मैंने छब्बीस सौ का जो रिफाइंड ऑयल आता है उसकी जगह मैंने बारह सौ का गंदे वाला रिफाइंड ऑयल ले लिया। मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। इसका एग्जाम्पल मैंने पहले भी किसी वीडियो में दिया हुआ है, not in this chapter, और मुझे किसी बच्चे ने समझाया था कि मैम ये वो वाली मूवी थी, क्योंकि मुझे मूवी का नाम याद नहीं था। एक साउथ की मूवी है that's basically based on this खाने वाली चीज़ कि कैसे खाना बनता है। कोई फूड इंस्पेक्टर था जिसको मरवा दिया जाता है और फिर उसकी आत्मा मतलब पूरा वो सही करती है। मतलब बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग मूवी थी, उसमें ना बहुत सारी चीज़ें ऐसी दिखाई हुई हैं। लाइक like, जो फाइव स्टार होटल्स होते हैं वहाँ पे एक्चुअली जो कैंस होते हैं ना रिफाइंड के, वो वो तो वेरी फर्स्ट टाइम खुलते हैं, वहाँ पे वो एक बार इस्तेमाल होते हैं, उसके बाद वो उन्हीं कैंस को रिफिल कर देते हैं उस यूज्ड ऑयल से और ये भिजवाते हैं वो कहाँ पे, जो थोड़े से नॉर्मल रेस्टोरेंट्स होते हैं। फिर वो नॉर्मल रेस्टोरेंट्स उन्हीं तेल को इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद उसे दोबारा से कैन में फिल कर देते हैं और उसके बाद भेज देते हैं किन के पास, ठेले वालों के पास। समझ रहे हैं आप मैं क्या बोल रही हूँ? बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, इसको थोड़ा सा समझिएगा आप। ये हमारी हमारी सोसाइटी में हो रहा है और हमें शायद इसके बारे में पता भी नहीं होता। मेरे को भी मूवी देख के पता लगा और समझ में आया कि अरे हाँ यार ऐसी चीज़ें तो होती हैं। क्यों बोला जाता है स्ट्रीट फूड पे तला हुआ खाना नहीं खाना चाहिए, दैट्स अनहेल्दी, खराब होता है वो। कई बार लोग खा के फूड पॉइजनिंग का शिकार हो जाते हैं। क्यों होता है ऐसे? मैंने क्या बोला, फाइव स्टार होटल में एक रिफाइंड का, रिफाइंड ऑयल का पूरा कैन खुला, ठीक है, for the very first time. इन्होंने उससे कुछ तला, ठीक है, ये कढ़ाई है इनकी जिसमें ये तल रहे हैं, तला और उसके बाद ऑब्वियसली पूरा तेल तो इस्तेमाल नहीं होता, बच जाता है ना। कभी आपने घर में कुछ तला वला हो या मम्मी को तलते हुए देखा हो तो तेल में जब तलते हैं, फर्श से पापड़ क्रैकर्स वगैरह तल रहे हैं, तो पूरा तेल थोड़ी ना वो हो जाता है, रहता है ना, फ्रिटर्स वगैरह बनाते हो तो रह जाता है ना तेल बहुत सारा। कुछ लोगों को तो ये भी नहीं पता होता उसको दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, वैसे करना नहीं चाहिए, इट्स अनहेल्दी। लेकिन एक बार क्या हुआ था, मेरी फ्रेंड थी, उसके भाई को नहीं पता था, तो उन्होंने इतना सारा तेल ऐसे ही पूरा वो कर दिया, मतलब, अ, सिंक में डाल दिया। तो उसकी मॉम से बहुत डांट खाई थी, तो she was telling us ऐसा ऐसा हुआ था। बट जो ये बचा हुआ तेल होता है ना, उसको ये दोबारा से इसी कैन में रिफिल करते हैं, ठीक है, और कहाँ भिजवाते हैं, नॉर्मल रेस्टोरेंट्स में। ये जो छोटे मोटे रेस्टोरेंट्स होते हैं जहाँ पे नॉर्मली अपन खाने जाते हैं ऐसे कैजुअली, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे भी उससे कुछ कुछ फ्राई होता है, यहाँ पे भी कुछ कुछ बचता होगा, उसको दोबारा से ही कैन में रिफिल करते हैं और किनको भेज देते हैं, स्ट्रीट वेंडर्स को। मतलब ये जो सड़कों पे, अ, लोग, अ, टिक्की विक्की बना रहे होते हैं, जो ये हॉकर्स होते हैं, जो ये, अ, अ, what we call it, जो ये ठेले पे लोग बैठे होते हैं, जो कुछ कुछ बेच रहे होते हैं, उनके पास जाता है। आप ये समझ रहे हैं, एक तेल पहले यहाँ शुरू हुआ, उसके बाद वो यहाँ गया, उसके बाद वो वहाँ गया। तभी तो फाइव स्टार का खाना इतना सस्ता और उनका खाना इतना सस्ता, अ, सॉरी इतना महँगा और इतना सस्ता होता है। फाइव स्टार में क्यों वो करते हैं, क्योंकि वो कोशिश करते हैं कि हर एक चीज़ अच्छी इस्तेमाल की जाए, क्वालिटी वाइज फूड अच्छा हो, और साथ में क्वांटिटी में तो वो कर ही देते हैं, मतलब वो सजाने के नाम पे आपको थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में देते हैं चीज़ें। That's all together are different thing. यहाँ पे आप समझिए, एक बार जो तेल आपने यूज़ कर लिया वो वैसे भी सेकंड टाइम यूज़ करने के लिए अनहेल्दी कंसिडर किया जाता है, उसमें ज़्यादा फैट हो जाते हैं, ज़्यादा मुझे साइंस का नहीं पता, लेकिन जितना मैंने सुना हुआ है वो ख़राब हो जाता है आपकी हेल्थ के लिए, ठीक है। चलो फिर भी रेस्टोरेंट्स में वो एक बार इस्तेमाल हो गया, आपने वो भी एडजस्ट कर लिया, उसके बाद वही बिल्कुल सड़ा गला वहाँ जाएगा स्ट्रीट फूड पे, जहाँ पे बिल्कुल मतलब बेकार हालत में वो पहुँचा है, और वहाँ का खाना फिर अगर आप खाएंगे तो क्या हालत होगी आपकी, सोच रहे हैं, बहुत ही बेकार हालत होएगी, राइट। तो बस यही चीज़ है कि मैनेजमेंट का मेन मोटिव क्या रहता है। मैनेजमेंट का मोटिव रहता है कि हम कम कॉस्ट में ज़्यादा अच्छा आउटपुट डिराइव कर सके, लेकिन at the same time quality के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करके नहीं, ठीक है। देखना एक बार ये मूवी, बहुत ज़बरदस्त मूवी थी, मुझे एक्चुअली अभी भी नाम याद नहीं है इस मूवी का, बियॉन्ड the fact कि वो बच्चे ने मुझे रिमाइंडर दिया था कमेंट में, बट एक बार देखना, साउथ में है, फूड इंस्पेक्टर की लाइफ पे बेस्ड है, जिसमें फूड इंस्पेक्टर मर जाता है। बहुत प्यारी मूवी थी और उसमें आपको इंडिया की बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी जो हमें नहीं पता होती हैं, ठीक है।
Uh, management helps in development of society by producing good quality products, creating employment opportunities. Obviously employment opportunities भी create करता है क्योंकि management obviously organization है, organization में कभी भी काम बढ़ता है तो employment opportunities वो आती हैं। Adopting new technologies, नई नई technology adopt करके, ठीक है। तो ये हो गए पांच पॉइंट्स। मैं आपको थोड़ा सा वो देती हूँ फ्रेम से बाहर होके मौका, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये वाला एंड then this one. चलिए नेक्स्ट हम समझेंगे nature of management. Nature of management में हम मैनेजमेंट को कंपेयर करते हैं अलग-अलग चीज़ों से। लाइक like हम इसे कंपेयर करते हैं साइंस से, हम इसे कंपेयर करते हैं आर्ट से, हम इसे कंपेयर करते हैं प्रोफेशन से, और ये देखते हैं कि क्या जो फीचर्स आर्ट, साइंस और प्रोफेशन में होते हैं वो सेम फीचर्स मैनेजमेंट में होते हैं कि नहीं होते हैं। क्या कहा मैंने? मैंने ये बोला कि नेचर ऑफ मैनेजमेंट में हम मैनेजमेंट को कंपेयर करेंगे साइंस से, आर्ट से और हमारे प्रोफेशन से, और फिर हम देखेंगे जो फीचर्स इनमें मिलते हैं क्या वो सेम फीचर्स इनमें मिलते हैं, मैनेजमेंट में मिलते हैं। If yes तो हम बोलेंगे management is equal to art और is same as art, management is not same as science, management is not at all same as profession, ऐसे करके हम बोलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो कंपैरिजन हम करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं इसका आर्ट के साथ। अब भाई आर्ट क्या होता है पहले तो वही समझ लेते हैं, पहले उसके फीचर्स देख लेते हैं, उसके बाद पता लगाएंगे ना मैनेजमेंट में वो फीचर्स हैं कि नहीं है। It says art refers to skillful and personal application of existing knowledge acquired through study, observation and experience. Art का मतलब होता है स्किलफुल और पर्सनल एप्लीकेशन एग्जिस्टिंग नॉलेज का, जो कि आपने स्टडी से, ऑब्जर्वेशन से और एक्सपीरियंस से एक्वायर किया है। इसके फीचर्स होते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज, मतलब इस पर्टिकुलर फॉर्म में क्या होता है, बहुत सारी नॉलेज होती है, थियोरेटिकल नॉलेज होती है। जो हमारे पूर्वज थे उन्होंने कुछ कुछ सीखा ओवर the time, उन्होंने उसे नोट किया और एक कंपाइल करके हमें बुक की फॉर्मेट में दिया। यही होता है ना, जैसे आज की डेट में हम लोग रिसर्च करते हैं, कुछ नया सर्च कर रहे होते हैं और उसे हम कहीं पे लिखते हैं, कंपाइल करके एक बुक बनाते हैं और आगे वाले को फॉरवर्ड करते हैं, राइट। तो मतलब हम नेक्स्ट जनरेशन के लिए कुछ तैयार कर रहे हैं, कुछ नॉलेज लेवल तैयार कर रहे हैं। तो वैसे ही हमारे पूर्वजों ने भी बहुत सारी ऐसी नॉलेज जो उन्होंने सीखी ओवर the time वो थियोरी में लिखी और थियोरेटिकल फॉर्मेट में उन्होंने हमें पास ऑन करी। तो आर्ट में in every art systematic and organised study material is available to acquire theoretical knowledge and experts in the respective fields apply these principles to their respective art form.
सेकेंड है पर्सनलाइज एप्लीकेशन। ये बोलते हैं भैया आर्ट को परस्यू करना इज अ डिफरेंट थिंग, लेकिन उसे प्रैक्टिस करना is all together a different thing. दस लोग होंगे जो सेम आर्ट फॉर्म समझ रहे होंगे, सीख रहे होंगे, लेकिन उनको अप्लाई करने का दस का दस तरीका अलग होगा। जैसे अभी मैं पिछले वीक मुझे थोड़ा सा बुखार चला चढ़ा था फिटनेस का, तो मैं जुम्बा क्लास चली गई। अब जुम्बा क्लास में जो इंस्ट्रक्टर था वो स्टेप सिखा रहा था, ठीक है, हम सब उसे कॉपी करने की कोशिश कर रहे थे। That's also an art form, right? वो हम सब उसे कॉपी कर रहे थे और हम सब same step you know apply कर रहे थे अपने ऊपर, लेकिन जब देखा जा रहा था ना, सब अलग अलग दिख रहे थे, क्योंकि सबका अप्लाई करने का तरीका अपना डिफरेंट था। तो यही मेन क्रूशियल पार्ट होता है आर्ट का कि आर्ट सीखते सब सेम है, लेकिन अप्लाई हर इंसान अपने अपने तरीके से करता है उसे। आपने देखा होगा दो डांसर्स जब डांस करते हैं, चाहे कितना अच्छा सिंक क्यों ना हो, आजकल तो रील्स में आए, आए दिन मतलब पता नहीं कौन कौन डांस करता रहता है, देखते ही रहते होंगे, राइट? तो दो दो लोग यूजुअली आजकल जब डांस करते हैं तो सिंक उनका बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगर आप देखें तो दोनों का ही स्टेप्स को करने का तरीका अपना डिफरेंट होता है। तो कोई भी दो इंडिविजुअल सेम वे में वो नहीं करते हैं। सो ये बोलते हैं the use of basic knowledge differs from person to person and thus art is very personalised concept. ये बहुत ही पर्सनलाइज्ड कॉन्सेप्ट है, हर इंडिविजुअल का इसको प्रैक्टिस करने का तरीका डिफरेंट होता है, अप्लाई करने का तरीका डिफरेंट होता है। थर्ड है based on practice and creativity. Art basically existence में जब आई और आज तक कंटिन्यूड है, वो किस वजह से है? वो अपनी प्रैक्टिस और क्रिएटिविटी की वजह से है। मतलब इसमें प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा लगती है और क्रिएटिवनेस बहुत ज़्यादा लगती है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो रोबोटिक टाइप्स हो, नहीं, आपकी क्रिएटिविटी इन्वॉल्व होती है। Art involves creativity and practice of expert. For example, the music created by musicians are different, though, though the musical notes used are the same. Uh, हर एक म्यूजिशियन का जो म्यूजिक क्रिएट होता है वो डिफरेंट होता है, लेकिन म्यूजिकल नोट्स तो सबके सेम ही होते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली हर एक इंसान ने अपनी पर्सनल क्रिएटिविटी को अप्लाई किया, ठीक है। सेम एग्जाम्पल आप वो पर्सनलाइज उसमें भी लिख सकते हो। Every manager has its own unique style of managing things and people. He or she uses his creativity in applying management techniques and his skills improve with regular application. Since all the features of art are present in the management, so it can be called as art. चलिए इसको बाद में पढ़ते हैं, पहले ये समझ लो। ये बोलते हैं कि एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज होता है आर्ट में, ठीक है। अब बताओ मुझे, क्या मैनेजमेंट में एक थियोरेटिकल नॉलेज नहीं होता है? क्या मैनेजमेंट में ये पार्ट नहीं है? बिल्कुल है, मैनेजमेंट में भी थियोरेटिकल नॉलेज है। मैनेजमेंट में इतनी थियरी अपन पढ़ते हैं, principles of management, planning, organising, ये वो, हर एक चीज़ में कुछ अलग थियरी आ जाती है। तो यस, थियोरेटिकल नॉलेज बिल्कुल है।
पर्सनलाइज एप्लीकेशन है, बिल्कुल है। हर मैनेजर अपने पर्सनल तरीके से काम करता है। Magnet Brains की बात करें, यहाँ पे दो मैनेजर्स हैं, दोनों का काम करने का तरीका डिफरेंट है। हर कोई अपना जब काम कर रहा होता है वो डिफरेंट टच के साथ करता है, जबकि रूल्स तो ऑर्गेनाइजेशन के सेम ही है। तो कहने का मतलब बस इतना है कि हर एक मैनेजर अपनी पर्सनलाइज्ड चीज़ें इस्तेमाल करता है, नॉलेज इस्तेमाल करता है वाइल डूइंग मैनेजमेंट। तो यस, ये पॉइंट भी मैनेजमेंट में अप्लाई होता है। Based on creativity and practice, क्या मैनेजमेंट क्रिएटिविटी वाली एक्ट नहीं है? क्या मैनेजमेंट में जो मैनेजर होता है वो लोगों को हैंडल करते वक्त अपनी क्रिएटिविटी अप्लाई नहीं करता? आपको दिन में पता नहीं कितने तरह के लोगों के साथ मिलना पड़ता है, कितने तरह के लोगों की अलग अलग डिमांड्स होती हैं, अलग अलग नीड्स होती हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको एक्ट करना पड़ता है, तो वहाँ पे आपकी क्रिएटिविटी इन्वॉल्व नहीं होती? बिल्कुल होती है। तो ये वाली चीज़ भी कहीं ना कहीं मैनेजमेंट में है। तो अगर देखा जाए मोटा मोटा तो आर्ट के जो तीन अलग अलग फीचर्स हैं वो तीनों ही मैनेजमेंट के द्वारा क्वालिफाई किए जाते हैं। तो क्या हम इसको आर्ट नहीं बोल सकते? बिल्कुल बोल सकते हैं। That's why we can call management an art, क्योंकि मैनेजमेंट में वो सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो आर्ट में पाए जाते हैं। आर्ट में मिलने वाले सारे फीचर्स मैनेजमेंट में आराम से पाए जा सकते हैं। तो इसलिए मैनेजमेंट को हम आर्ट बुला सकते हैं। ओके, चलिए, ये तो था सबसे सिंपल पार्ट, क्योंकि इसमें ज़्यादा तामझाम नहीं था। तीनों फीचर्स थे, तीनों फीचर्स वो मैनेजमेंट में पाए जा रहे थे। अब आता है थोड़ा तामझाम वाली चीज़, बट उससे पहले एक बार स्क्रीनशॉट ले लो यार। चलो, मैनेजमेंट एज एन आर्ट का स्क्रीनशॉट ले लो। ये दो फीचर्स हैं, देन द रिमेनिंग वन, और फिर उसके बाद कंपैरिजन लास्ट पैराग्राफ में लिखा हुआ है। ठीक है, चलो अब मैनेजमेंट एज अ साइंस के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं साइंस क्या होता है। Science is a systematized, uh, systematized body of knowledge that is based on general truths which can be tested anywhere anytime. ये कुछ जनरल ट्रुथ्स पे बेस्ड होती है, ट्रुथ्स पे बेस्ड होती है, जो कि हम कहीं पे भी टेस्ट कर सकते हैं, किसी भी समय पे टेस्ट कर सकते हैं। The features of science are as follows: systematic body of knowledge, principles based on experiment and observation, universal validity. देखिए इसी डेफिनेशन पे अगर हम देखें तो इन्होंने तीन चीज़ें बोली हैं कि सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, मतलब एक पूरा बॉडी ऑफ नॉलेज आपने क्रिएट किया हुआ है जो कि कॉज और इफेक्ट रिलेशनशिप पे बेस्ड होता है। उसके बाद इन्होंने बोला है कि ये एक्सपेरिमेंट्स और ऑब्जर्वेशंस पे बेस्ड होते हैं, जनरल ट्रुथ्स पे बेस्ड होते हैं। जनरल ट्रुथ्स आपको कैसे पता लगता है? जब आप बार बार चीज़ों को ऑब्जर्व करते हो, होते हुए देखते हो, आप देखते हो कि भैया इसमें क्या चीज़ हो रही है, आप एक्सपेरिमेंट करके देखते हो और बार बार सेम रिजल्ट आता है। लाइक अगर आप कभी आ, किस चीज़ को किस चीज़ के साथ मिलाएं। साइंस इतनी पुरानी पढ़ी थी ना, याद भी नहीं आ रहा मुझे कुछ। आ, हम्म, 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 पानी में अगर हम कलर मिक्स करते तो वो कलरफुल हो जाता है ना, इतना ही आ रहा है मुझे साइंस में अभी फिलहाल याद, ठीक है। तो ये मतलब पानी में अगर हम किसी भी कलर को इस्तेमाल करें तो वो कलरफुल बन सकता है। ये हमने कैसे पता लगाया? ये हमने पता लगाया बार बार ये पर्टिकुलर एक्ट करके कि पानी में अगर हम ग्रीन कलर मिक्स करेंगे तो वो ग्रीन कलर का मिल जाएगा, पानी में अगर हम रेड कलर मिक्स करेंगे तो वो रेड कलर का बन जाएगा। हमने बार बार ये एक्सपेरिमेंट किया और ये पता लगाया कि पानी खुद ट्रांसपेरेंट है, जिसका खुद का कोई कलर नहीं है, लेकिन इसमें अगर आप कलर मिलाते हैं तो ये उसी कलर का हो जाता है, ठीक है। तो प्रिंसिपल्स जो हैं यहाँ पे, जितने भी प्रिंसिपल्स साइंस में बने हुए हैं, जिनको हम जनरल प्रिंसिपल्स बोलते हैं, नेचुरल प्रिंसिपल्स बोलते हैं, वो सारे के सारे हमने एक्सपेरिमेंट्स और ऑब्जर्वेशन से सीखे हैं। लोगों ने ओवर the time bar bar experiment किया, बार बार सेम रिजल्ट्स ऑब्जर्व करे और उसके बाद उसे लिख डाला कि इसके साथ ये मिलाने पे ये होता है, इसके साथ ये मिलाने पे ये होता है। ये हमने बहुत बार करके देख लिया है। तो आपको अपना एक्सपेरिमेंट करने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि हम ऑलरेडी आपको बता रहे हैं। फिर है यूनिवर्सल वैलिडिटी। ये बोलते हैं कहीं पे भी अप्लाई करो, किसी भी दुनिया में, किसी भी जगह पे रिजल्ट सेम ही आएंगे। तुम यूएसए में भी बैठ के पानी में अगर कलर मिक्स करोगे तो वो कलरफुल हो जाएगा, इंडिया में भी अगर पानी में कलर मिक्स करोगे तो कलरफुल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे यूनिवर्सल वैलिडिटी और यूनिवर्सल एप्लीकेशन होती है, मतलब कहीं पे भी दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी समय में अगर तुम ये पर्टिकुलर काम करोगे तो सेम रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। चलो ये तो हो गए साइंस के तीन फीचर्स। ओके चलो अब देखते हैं कि क्या मैनेजमेंट इन फीचर्स के पे खड़ा, खरा उतर सकता है। ये बोलते हैं management has systematic body of knowledge and its principles are developed over a period of time based on repeated experiments और observations which are universally applicable but they have to be modified according to given situation. अच्छा, समबडी वाज आस्किंग मी पहले कि मैम मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स भी तो यूनिवर्सली एप्लीकेबल होते हैं। तो बेटा होते हैं, लेकिन उसको साथ में हमें कभी ना कभी क्या करना पड़ता है, मॉडिफाई करना पड़ता है। वो सेम नहीं रहते हैं, उनको हमें कभी ना कभी मॉडिफाई करना पड़ता है गिवन सिचुएशन के अकॉर्डिंग। तभी तो हम बोलते हैं मैनेजमेंट डायनामिक इन नेचर होता है, ठीक है। तो ये यहाँ से याद रखना कि ये चीज़ रहती है। As the principles of management are not exact as the principles of pure science, so it can't be called as an in it, it can't be called as a pure science. चलिए यहाँ पे आ जाते हैं। देखिए पहली चीज़, क्या ये वाली चीज़ मैनेजमेंट में मिलती है? बिल्कुल मिलती है। It's a systematic body of knowledge, बिल्कुल है, हमने आर्ट में भी पढ़ा था। उसके बाद principle based on experiments and observations, ये हम ये नहीं बोल सकते कंप्लीटली ट्रू है, लेकिन पार्शली ट्रू है, ठीक है। मतलब completely we can't say this particular thing is, this particular feature is true, but partially true है, ठीक है।
और अगर हम बात करें यूनिवर्सल वैलिडिटी की तो नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे अगर आप देखो तीन फीचर में से डेढ़ फीचर ऑलमोस्ट क्वालिफाई कर रहा पा रहा है मैनेजमेंट। तो अब क्या आप मैनेजमेंट को साइंस बुला सकते हैं? आउट ऑफ थ्री फीचर्स, जैसे आर्ट में तीनों के तीनों फीचर मैनेजमेंट में मिल रहे थे, आर्ट में तीनों के तीनों जो फीचर्स थे वो मैनेजमेंट में मिल रहे थे, इसलिए हमने मैनेजमेंट को बोला कि तुम आर्ट हो। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं साइंस की, तो साइंस में ये हो रहा है कि तीन फीचर में से सिर्फ डेढ़ फीचर ही मैनेजमेंट क्वालिफाई कर पा रहा है। तो ऐसे में क्या हम उसे आ, वो बोल सकते हैं, साइंस बोल सकते हैं? तो ये बोलते हैं, देखो बोल भी नहीं सकते और बोल भी सकते और नहीं भी बोल सकते, मतलब डेढ़ फीचर तो क्वालिफाई कर रहा है ना, फिफ्टी फिफ्टी तो क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए हमने इसको नाम दिया इन एग्जैक्ट साइंस का या फिर इम्प्योर साइंस का, कि मैनेजमेंट के कुछ फीचर्स साइंस के साथ मैच करते हैं। So as a reason, so as a result of which हम इसको क्या बुला सकते हैं, इन एग्जैक्ट साइंस बुला सकते हैं या फिर इम्प्योर साइंस बुला सकते हैं। अगर कोई भी फीचर क्वालिफाई नहीं करता तो हम इसे साइंस बिल्कुल नहीं बुला सकते थे, but reason being out of three features डेढ़ फीचर के क्वालिफाई हो रहे हैं, इसलिए हम इसे बुला सकते हैं फिफ्टी फिफ्टी वाली चॉइस इस्तेमाल करते हुए। तो यहाँ लिखा हुआ है that's why we can call it as an inexact science. ठीक है, चलिए अब फट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये तीन फीचर्स साइंस के एंड then management के साथ इसका कंपैरिजन डन। चलिए अब हम आ जाते हैं हमारे लास्ट नेचर पे, जो कि है प्रोफेशन के साथ कंपेयर करना मैनेजमेंट। मैनेजमेंट एज प्रोफेशन में पहले तो प्रोफेशन की डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। This है Profession means an occupation for which specialized knowledge and skills are required and entry is restricted. ये एक ऑक्यूपेशन होता है जिसमें आपको स्पेशलाइज्ड नॉलेज और स्किल की आवश्यकता होती है और इसकी एंट्री क्या होती है, रिस्ट्रिक्टेड होती है। तो काइंड ऑफ उन्होंने डेफिनेशन में ही फीचर्स को एक्सप्लेन कर दिया कि भैया ये तो पहली बात है एक ऑक्यूपेशन है, ठीक है, बाकायदा एक प्रॉपर जिसमें लोग काम करके अपना लाइवलीहुड अर्न करते हैं वो है, जिसमें बहुत स्पेशलाइज्ड नॉलेज और स्किल का इस्तेमाल होता है, ठीक है, तभी हमारे यहाँ पे प्रोफेशनल्स को इतनी ज़्यादा इज्जत दी जाती है। और इसकी एंट्री जो होती है वो रिस्ट्रिक्टेड होती है, हर कोई नहीं इसका पार्ट बन सकता। कुछ सेलेक्टेड लोग जो कि कुछ you know like restrictions को ख़त्म करके आगे बढ़ते हैं, कुछ टेस्ट पेपर्स को क्लियर करके आगे बढ़ते हैं, सिर्फ वही लोगों को वो सौभाग्य मिलता है कि उन्हें वो प्रोफेशनल बुलाया जा सकता है।
इसके फीचर में बोलते हैं well defined body of knowledge. जैसे कि बाकी आर्ट और साइंस में हमने पढ़ा कि दोनों में ही जैसे एक systematic body of knowledge create किया गया था, वैसा प्रोफेशन में भी होता है। It is a complete set of principles, concepts, terms and activities that make up professional domain. जैसे मैं अगर बात करूँ सी एस की, कंपनी सेक्रेटरी, या फिर सी ए की, चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो इन ये दोनों ही क्या है, प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, राइट। तो इसको कंप्लीट करके कोई भी इंसान क्या बनता है, प्रोफेशनल बनता है। तो इसमें हमने बहुत सारे प्रिंसिपल्स, बहुत सारी चीज़ें, जैसे कंपनी लॉ, जैसे नॉर्मल लॉज, जैसे बहुत सारे टैक्स के बारे में इंफॉर्मेशन, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन, ये सारी चीज़ें पढ़ी थी और ये सारी चीज़ें इसके डोमेन का पार्ट हैं, ठीक है। तो यस, एक पूरी सिस्टमैटिक बॉडी बनी हुई है, well defined body of knowledge बना हुआ है। सेकेंड है रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। लाइक कोई भी इंसान क्या अपने आप को सीए या सीएस बुला सकता है या डॉक्टर बुला सकता है या फिर फर से लॉयर बुला सकता है? नहीं, आपको जो एग्जाम्स होते हैं उसके, उन्हें क्वालिफाई करना पड़ता है, उसके बाद कहीं ना कहीं आपके नाम के आगे वो पर्टिकुलर डिग्री या प्रोफेशन लग पाता है। कोई पर्टिकुलर इंसान डॉक्टर तब तक नहीं कहलाया जाएगा जब तक वो एमबीबीएस कंप्लीट नहीं करेगा। कोई भी इंसान सीए तब तक नहीं कहलाया जाएगा जब तक वो सीए वाले एग्जाम्स नहीं क्लियर करेगा। कोई भी इंसान सीएस नहीं कहलाया जाएगा जब तक वो सीएस वाले एग्जाम्स क्लियर नहीं करेगा। तो ऐसे हर एक प्रोफेशन में एंट्री पाने के लिए कुछ रिस्ट्रिक्शन सेट की गई हैं, कुछ एग्जाम सेट किए गए हैं जिनको आपको क्वालिफाई करना पड़ता है, उसके बाद आप कहीं जाके कुछ बन पा, मतलब वो प्रोफेशन प्रोफेशनल बन पाते हैं, ठीक है। और इसी के साथ साथ कोड ऑफ कंडक्ट भी था and at the same time एक बॉडी भी थी जिसमें मेंबर्स पार्ट लेते हैं, ठीक है। तो ये दोनों यहाँ पे मेंशन नहीं है, मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये बोलते हैं कि प्रोफेशनल्स के लिए ना कोड ऑफ कंडक्ट बनाए जाते हैं जिसके बेसिस पे उन्हें एक्ट करना पड़ता है। मतलब जैसे अगर मान लीजिए मैं सीएस हूँ तो सीएस वाले लोगों को आईसीएसआई ने कुछ कोड ऑफ कंडक्ट दिए हुए हैं, जो रूल्स बनाए हुए हैं हमारे लिए, अगर हम उन्हें फॉलो नहीं करें तो हमें हो सकता है मेंबरशिप हमारी छीन ली जाए हमसे, ठीक है। तो हमें उन रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। तो हर प्रोफेशन में ये होता है कि कोड ऑफ कंडक्ट बनाए जाते हैं। उसके अलावा देयर इज दिस बॉडी जो अलग से एस्टेब्लिश की जाती है, एक अलग से ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती है, इंस्टीट्यूशन बनाया जाता है जिसमें सारे मेंबर्स की एंट्री करवाई जाती है। Like ICSI, ICAI, bar council, ये सारे क्या हैं, ये वो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके अंदर मेंबर्स अपने आप को रजिस्टर कराते हैं, तभी वो प्रोफेशनल बोले बुलाए जा सकते हैं। मैंने सीएस बन के आईसीएसआई में रजिस्ट्रेशन करवाया, तभी तो मुझे आज अपने नाम के आगे सीएस लगाने का एडवांटेज मिला। तो आपको वो सारे रिस्ट्रिक्शन भी फुलफिल करनी पड़ती है। तो इसके अलावा दो और पॉइंट्स है जो मैंने मेंशन किए हैं, कोड ऑफ कंडक्ट वाला और organisation specially created for that particular profession, ठीक है। अब अगर बात करें हम मैनेजमेंट के बारे में कि क्या मैनेजमेंट इन सारी चीज़ों को फुलफिल कर पाता है, तो जब इसकी बात की जाए तो यस, मैनेजमेंट में सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है।
Code of conduct third point था एंड फोर्थ पॉइंट था हमारा organisation specially created for members. ठीक है, मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ बट आप ध्यान रखिएगा। अब अगर बात करें फर्स्ट वाले पॉइंट की, तो well defined body of knowledge क्या मैनेजमेंट uh, में है? बिल्कुल है। रिस्ट्रिक्टेड एंट्री क्या मैनेजमेंट में है? ऐसा कुछ है? नहीं। कोड ऑफ कंडक्ट क्या मैनेजर्स के लिए कुछ अलग से कोड ऑफ कंडक्ट बनता है? यस बनता है, लेकिन वो मैंडेटरी नहीं होता अप्लाई करना। ठीक है, तो ये आ जाएगा क्रॉस। फिर आ जाता है ऑर्गेनाइजेशन अलग से बनी हुई है मेंबर्स के लिए, बहुत सारी बनी हुई हैं, लेकिन कोई ऐसी मैंडेटरी वाली नहीं है जिसमें आपको पार्टिसिपेट करना ज़रूरी होगा। तो देखा जाए तो आउट ऑफ फोर फीचर्स सिर्फ एक ही फीचर क्वालिफाई कर पा रहा है हमारा मैनेजमेंट, तो इसलिए हम मैनेजमेंट को प्रोफेशन नहीं बुला सकते। Management does not qualify all the features of profession and thus it is not a full fledged profession like doctor और लॉयर। ठीक है, आया समझ? मैं इसको थोड़ा सा रब कर रही हूँ और आपको स्क्रीनशॉट लेने का समय दे रही हूँ, उसके बाद मैं एक बार हल्के से बता दूंगी तीनों ही चीज़ों के बारे में आपको जल्दी जल्दी। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, तो अब अगर हम बात करें वापस से किसकी, management as an art, management as a science और मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन के बारे में, तो आर्ट के सारे फीचर्स मैनेजमेंट क्वालिफाई करती है, साइंस के कुछ फीचर्स मैनेजमेंट क्वालिफाई करती है, कुछ नहीं करती है, इसलिए उसे इन एग्जैक्ट साइंस बोला जाता है, इन एग्जैक्ट साइंस बोला जाता है। और प्रोफेशन के मैक्सिमम फीचर्स वो नहीं मैच कर पाती है, सो उसे प्रोफेशन नहीं बुलाया जा सकता। तो आर्ट की बात करें तो yes, management is an art, क्योंकि तीनों के तीनों फीचर्स मैनेजमेंट में पाए जाते हैं जो आर्ट में मिलते हैं। साइंस की बात करें तो आउट ऑफ थ्री फीचर्स सिर्फ डेढ़ फीचर ही वो क्वालिफाई कर पाता है, इसलिए हमने इसे इन एग्जैक्ट साइंस का नाम दिया है। और प्रोफेशन की बात करें तो मैक्सिमम फीचर्स मैनेजमेंट के नहीं फिट बैठते हैं, so as a result of which हम उसे प्रोफेशन नहीं बुला सकते हैं। चलिए अब इसी बात पे चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि है लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। देखिए, जब हमने पढ़ा था कि मैनेजमेंट is a pervasive, तो मैंने आपको एक लाइन बोली थी कि हर एक टाइप की ऑर्गेनाइजेशन में, हर एक डिपार्टमेंट पे, हर एक लेवल पे मैनेजमेंट अप्लाई करी जाती है, राइट। तो वहां से कहीं ना कहीं आपको समझ लेना चाहिए था कि मैनेजमेंट हर एक लेवल पे एप्लीकेबल होती है, तो मतलब मैनेजमेंट के बहुत सारे लेवल्स होते हैं। तो अब लेवल्स की बात करें तो ये डायग्राम आप देखिए ध्यान से, इसमें तीन लेवल्स ड्रॉ किए जाते हैं। जो फर्स्ट हमारा लेवल होता है उसे हम बोलते हैं top level, top level management. फिर नीचे वाले मिडिल लेवल, एंड लास्ट होते हैं हमारे लोअर लेवल, या फिर इनका दूसरा नाम भी होता है that is operational level.
ठीक है, तो इन्हें ऑपरेशनल लेवल मैनेजमेंट भी बोला जाता है, लोअर लेवल मैनेजमेंट भी बोला जाता है। अब आप सोच रहे होंगे ऐसे तीन बाइफर्केशन क्यों है, लाइक इनका क्या अलग-अलग काम रहता है, कौन रहता है इसमें एग्जैक्टली? तो यस इंडीड इनका सबका अलग-अलग काम रहता है, एक एक करके हम वो समझ लेते हैं। जो हमारी टॉप मैनेजमेंट होती है तो वो सबसे बुद्धिजीवी लोगों से मिलके बनती है। ऑर्गेनाइजेशन के जो सबसे शार्प माइंडेड लोग होते हैं ना, वो इस पोजीशन पे बैठते हैं। जैसे सीईओ हो गया, सीएफओ हो गया, ये सारे वो लोग हैं जो बहुत इंटेलिजेंट कंसिडर किए जाते हैं, जिनका इंटेलेक्चुअल बहुत अच्छा माना जाता है। वो सारे लोग टॉप लेवल पे बैठ के पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए रूल्स, रेगुलेशंस, पॉलिसीज, स्ट्रैटेजीज बनाते हैं। तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन के टॉप लोग आते हैं जो पॉलिसीज एंड स्ट्रैटेजीज बनाते हैं और कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन को ऊपर लेके जाने वाला काम करते हैं। ये पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करेंगे, इनका कोई एक मेजर सेक्टर नहीं होता, ये पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए ओवरऑल काम करते हैं। बाहर के एनवायरनमेंट को स्टडी करते हैं, उस स्टडी के बेसिस पे ऑर्गेनाइजेशन में क्या चेंजेस लाने चाहिए वो बताते हैं, और ऑर्गेनाइजेशन के जितने गोल्स होते हैं उनके बारे में निर्णय लेना भी इन्हीं का काम होता है। तो ये सबसे टॉप लेवल वाले हैं जिनके पास सबसे ज़्यादा दिमाग है, तो इनका मेन काम दिमाग का होता है, ना कि हाथ का। फिर हम आते हैं मिडिल पे। तो ये मिडिल वाले जो हैं ये टॉप और लोअर के बीच में एक लिंक का काम करते हैं। बीच में आ रहे हैं ना, ब्रिज, ब्रिज बना रहे हैं ना बेसिकली। ऐसे मानिए रिवर का एक सिरा, दूसरा सिरा और ये ब्रिज हो गया। तो ब्रिज का काम कौन करते हैं? मिडिल, मिडिल वाले करते हैं। ये लिंक का काम करते हैं कि टॉप लेवल ने जो बोला है वो लोअर ऑपरेशनल लेवल तक आपको उनको बताना पड़ेगा एंड वाइस वर्सा, इनकी जो डिमांड्स हैं वो टॉप लेवल तक पहुंचानी पड़ेंगी। तो इन दोनों के बीच में जितनी भी बातचीत होती है, जितने भी सारी चीज़ें होती हैं, वो इनके थ्रू होती हैं। इसमें मैक्सिमम मैनेजर्स आ जाते हैं, sales manager, producer, production manager, ये मैनेजर, वो मैनेजर, वो सारे इसमें आ जाते हैं, ठीक है। फिर आते हैं लोअर और ऑपरेशनल लेवल वाले। ये वो होते हैं जो वर्कर से डायरेक्ट कांटेक्ट में रहते हैं, ये उनके ऊपर सुपरविजन रखते हैं, ये उनका काम देखते हैं, ये एक्चुअली इंश्योर करते हैं कि जो पॉलिसीज टॉप लेवल ने बनाई थी, जिन पॉलिसीज को मिडल ने समझा और आगे ऑर्गेनाइजेशन को समझाया, मतलब लोअर वालों को समझाया, क्या उनका पूरे सही तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये पॉलिसी वाली लाइन को दोबारा से सुन लीजिए एक बार। टॉप लेवल वाले पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए पॉलिसीज बनाते हैं एनवायरनमेंट को स्कैन करके, उन्हीं पॉलिसीज को समझ के आगे समझाने का काम मिडिल वाले करते हैं, और उन पॉलिसीज की प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन हुई है या नहीं हुई है वो लोग ये इंश्योर करते हैं, मतलब ये लोग वो इंश्योर करते हैं।
अंडरस्टूड? तो हर किसी का अपना अपना काम है। ये डायरेक्ट वर्कर से कांटेक्ट में रहते हैं, ये दोनों के बीच में एक लिंक का काम करते हैं, और टॉप वाले जो होते हैं वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए पॉलिसीज वगैरह बनाते हैं। ठीक है, आया अच्छे से समझ? चलें फिर हम इसके एक्सप्लेनेशन पे, डिलीट कर रही हूँ मैं ये। आगे हम जाते हैं टॉप मैनेजमेंट में। यहाँ पे नाम पढ़ लेना क्योंकि कई बार एमसीक्यू में ना ये पूछ लिया जाता है कि बताओ सीएफओ कौन से लेवल पे आता है, लेवल वन पे, टू पे, थ्री पे, किस पे आता है, तो वहाँ पे आपको पता होना चाहिए। तो सारे नाम पढ़ लेना कौन कौन से इंसान इसमें आएंगे। It says designations and functions comprises of CEO, board of directors, managing director, general manager, vice president, main मतलब ये सारे लोग किस में आते हैं, टॉप मैनेजमेंट में आते हैं। इनका मेन टास्क होता है conceptualising of organisational goal, policy and strategy, formulation of organising, controlling and monitoring activities and resources, controlling the work performance of individuals and approving budget. जितने भारी भरकम काम है जिसमें दिमाग का इस्तेमाल होता है वो सारे के सारे ये लोग करते हैं। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं हमारे सेकेंड उस पे, मिडिल मैनेजमेंट पे। इसमें डेजिग्नेशंस और functions comprises of departmental, sub departmental, divisional heads. Its main task is execution of plans, policies framed by top level management and preparing organizational setup by appoint and appointing employees and issuing instructions and motivating employees, ensuring interdepartmental cooperation as well. दो डिपार्टमेंट्स के बीच में जो कोऑपरेशन होता है वो भी इंश्योर करना इनका काम होता है, एम्प्लॉयज़ को हायर करना इनका काम होता है, एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करना, उनको इंस्ट्रक्शंस इशू करना, वो भी इनका काम होता है। उसके अलावा ये प्लान्स पॉलिसीज़ को एग्जीक्यूट करते हैं जो कि टॉप लेवल द्वारा बनाई जाती हैं, और ऑर्गेनाइजेशन की जो बेसिक छोटे मोटे चुटर पुटर काम होते हैं वो ये देखते हैं। देन है हमारा सुपरवाइजरी और ऑपरेशनल लेवल। इसमें क्या आता है? Designations and functions consist of foreman and supervisor etcetera. Supervisor या फोरमैन इसके अंदर आते हैं। मेन टास्क होता है इनका इंश्योर करना actual implementation of policies as per directions of top and middle level managers. Top और मिडिल लेवल मैनेजर्स ने जो पॉलिसीज दी हैं इनको, क्या उनका एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन हुआ है ढंग से कि नहीं हुआ है, वो ये इंश्योर करते हैं। And also to bring workers grievances before the management and maintain discipline among the workers. मतलब वर्कर्स के बीच में डिसिप्लिन मेंटेन करना भी इनका काम होता है क्योंकि ये डायरेक्टली वर्कर से कनेक्टेड होते हैं। ठीक है, तो आई बात समझ में। तीन लेवल्स हैं, टॉप, मिडल और लोअर या फिर सुपरवाइजरी या ऑपरेशनल लेवल, जो मर्जी बुला लीजिए। इनका काम होता है पॉलिसीज़ बनाना, ये वो पॉलिसीज़ को समझते हैं और आगे समझाते हैं, और इनका काम होता है ये इंश्योर करना कि पॉलिसीज़ का इम्प्लीमेंटेशन ढंग से हुआ है कि नहीं हुआ है। ये वाले इनके इनके बीच में लिंक होते हैं और ये वाले वर्कर्स और ऑर्गेनाइजेशन के बीच में लिंक होते हैं। ये वाले सबसे बुद्धिजीवी लोग होते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट कंसिडर किए जाते हैं, असेट्स होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए। और इस तरीके से तीन लेवल्स बाइफर्केटेड हैं। चलिए स्क्रीनशॉट लेंगे फटाफट।
टॉप मैनेजमेंट कर लीजिए, नाम याद रखिएगा, मैं बार बार आपको रिमाइंडर दे रही हूँ, नाम याद रखिएगा कौन सा इंसान किस उसमें आता है, क्योंकि बहुत बार वहां से क्वेश्चन पिक किए जाते हैं। डन। चलिए अब हम चलते हैं फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट के ऊपर। देखिए, जब मैं मैनेजमेंट के बारे में आपको बता रही थी बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे, तो मैंने कुछ फंक्शंस मेंशन किए थे like planning, organising, staffing, directing, controlling. अभी हम उन्हीं के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए, फर्स्ट जो मैनेजमेंट का फंक्शन होता है वो होता है प्लानिंग। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम प्लान करते हैं, सोचते हैं। मतलब जो सबसे ज़्यादा सोचने वाला काम होता है, इंटेलेक्चुअल का काम होता है, वो प्लानिंग में होता है। It says planning activities to achieve the organizational objectives. सबसे पहले इसमें यह सोचा जाता है कि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स क्या हैं, उन गोल्स को कैसे अचीव करना है, कौन-कौन से अलग-अलग तरीके हैं उन गोल्स को अचीव करने के, उन सब तरीकों में से कौन से वाला बेस्ट है उसे सेलेक्ट करना, उसे इम्प्लीमेंटेशन के लिए देना, ये सारा काम प्लानिंग में आता है। जैसे मैं बोलूँ, शादी कराने के बहुत अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, लाइक आप कोर्ट मैरिज करा सकते हो, आप नॉर्मल मतलब एक you know not so classy but simple सी शादी करा सकते हो मंदिर में, आप गुरुद्वारे में फेरे करवा सकते हो, आप थोड़ी सी अच्छी शादी करा सकते हो, और एक होती है जो एक्स्ट्रा बजट वाली होती है वो शादी करा सकते हो, जो यूजुअली जैन और गुप्ता लोग कराते हैं अपनी बच्चियों की, जितना मैंने देखा है, ठीक है। तो ये अलग-अलग तरह की शादियां होती हैं, अलग-अलग तरह से आप शादियां करवा सकते हो। तो प्लानिंग में सबसे पहले आप सोचते हो कि किस तरह की शादी करवानी है, फिर कौन-कौन से ऑप्शन अवेलेबल हैं, उनमें से कौन से वाला बेस्ट है वो चूज़ करना और उसे इम्प्लीमेंटेशन के लिए दे देना, ये सारा प्लानिंग का काम है। इसमें दिमाग लगता है, सबसे ज़्यादा दिमाग इसी काम में लगता है, और ये नींव है बाकी सब स्टेप्स की। अगर ये अच्छे से नहीं हुआ ना, आगे के फंक्शंस अच्छे से नहीं हो पाएंगे। उसके बाद organising, organising resources and activities achieve the organisational objective. Organising क्योंकि नाम से ही समझ में आ रहा है कि इसमें ऑर्गेनाइज करते हैं हम, तो क्या ऑर्गेनाइज करते हैं हम? बेसिकली पूरे काम को छोटे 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 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। फिर जो बेस्ट इंसान होता है, जो हमें लगता है कि इस काम को संभाल पाएगा, इस काम को अच्छे से कर पाएगा, उसे वो काम असाइन कर देते हैं। और इसमें हम ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रक्चर को भी फिक्स करते हैं कि हमें फंक्शनल स्ट्रक्चर चाहिए या फिर हमें डिविजनल स्ट्रक्चर चाहिए। Now what's functional और डिविजनल स्ट्रक्चर? जब हम स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं फंक्शंस के बेसिस पे तो हम उसे फंक्शनल स्ट्रक्चर बोलते हैं, लेकिन जब हम प्रोडक्ट्स के बेसिस पे आ, वो करते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, तो उसे डिविजनल स्ट्रक्चर बोलते हैं। अब ध्यान दीजिएगा दोनों ही चीज़ों का, ये दोनों चीज़ें आपको डिटेल में और जानने को मिलेंगी आगे वाले चैप्टर्स में, ठीक है। तो अभी नहीं भी समझ में आया तो चौके आगे पढ़ लेंगे अपन अच्छे से। स्टाफिंग में बेसिकली हम राइट इंसान को राइट पोजीशन पे राइट टाइम पे हायर करने के बारे में सोचते हैं। मतलब सही इंसान को पकड़ के लाना कहीं से भी दुनिया में और उसे उस पोजीशन पे बिठाना जहां पे उसकी रिक्वायरमेंट सबसे ज़्यादा है, वो भी सही समय पे, that is called staffing.
और डायरेक्टिंग में हम इंसान को मोटिवेट करते हैं कि तुम और कर सकते हो, तुम बहुत बढ़िया कर सकते हो। हम उन्हें लीड करते हैं कि तुम ऐसे नहीं ऐसे जाओ। हम उनको कम्युनिकेशन का अच्छा तरीका देते हैं, मतलब कम्युनिकेशन इंप्रूव करते हैं पूरे ऑर्गेनाइजेशन में। And at the same time कहीं ना कहीं हमारे you know like motivate direct भी करते हैं कि भैया चलो ठीक है थोड़ा सा और आगे चलो, और सुपरविजन भी रखते हैं, उनके ऊपर ध्यान भी रखते हैं, नज़र भी रखते हैं कि कुछ गलत तो नहीं कर रहे हैं। तो डायरेक्टिंग में ये सारे काम आ जाते हैं। लास्ट है कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग में हम ये देखते हैं कि जो हमने सपने बुने थे और जो हमने अचीव किया है, क्या वो एक दूसरे के साथ बैठ पा रहे हैं, क्या उनमें बहुत ज़्यादा गैप तो नहीं है। अगर गैप है तो उस गैप को वैसे तो हम बोलते हैं डेविएंस, और अगर ऐसा डेविएशन बहुत ज़्यादा है तो उसे हम कैसे कर्ब कर सकते हैं, कैसे कम कर सकते हैं, वो देखा जाता है। ठीक है, तो प्लानिंग में सोचना इज़ द मेन एक्टिविटी, दिमाग का काम लेना इज़ द मेन एक्टिविटी। अलग अलग कोर्स ऑफ एक्शंस अवेलेबल होते हैं, उनमें से बेस्ट वन सेलेक्ट करना, सबके प्रोज एंड कॉन्स देख के प्लानिंग का काम होता है। ऑर्गेनाइजिंग में हम पूरे काम को चुटर चुटर पार्ट्स में बाइफिकेट करते हैं और सही इंसान को वो काम देने की कोशिश करते हैं। स्टाफिंग में हम सही इंसान को सही पोजीशन पे बिठाने का काम करते हैं सही समय पे, और डायरेक्टिंग में हम उन्हें motivate, lead, supervise and communication उनका प्रॉपर करवाते हैं। कंट्रोलिंग में हम जो हमने सोचा था, जो हमने अचीव किया है, दोनों का डिफरेंस देखते हैं और उस डिफरेंस को कैसे कम किया जा सकता है वो चलता है। ठीक है, तो ये पांच फंक्शंस हैं मैनेजमेंट के। अगर इनमें से अभी आपको कोई नहीं भी समझ आया तो it's okay, कोई बड़ी बात नहीं है। ये सारे फंक्शंस इंडिविजुअल चैप्टर्स में कवर किए हुए हैं, वो भी डिटेल में। तो जो चीज़ अभी समझ में नहीं आ रही है वो उन चैप्टर्स में समझ में आ जाएगी आपको। ओके, चलिए now let's move to next part. Okay sorry, थोड़ा बहुत इसका पढ़ना भी है। तो प्लानिंग में ये बोलते हैं setting objectives and targets and formulating an action plan, it bridges the gap between where we are and where we want to reach. ये लाइन बहुत अच्छी है, चिपका देना अपने पेपर में। हम कहाँ आज हैं और हम कहाँ पहुंचना चाहते हैं, ये पर्टिकुलर चीज प्लानिंग डिसाइड करती है। देन है organising. It involves assigning duties, grouping tasks, establishing authority and responsibility relationship, and allocating the resources required to perform a specific plan. Duties को असाइन करना, टास्क को ग्रुप करना, मतलब सेम नेचर के टास्क को एक तरफ डाल देना, अलग नेचर की अलग डाल देना, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेशनशिप फिक्स करना और रिसोर्सेज को एलोकेट करना कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजिंग का पार्ट होता है। Then staffing, finding and placing the right person for the right job at the right time. तीन राइट आएंगे यहाँ पे, तीनों लिखने हैं आपको अपने पेपर में। It involves recruitment, selection, placement, induction and development of employees. ये तो आपको सारी चीजें तब पता चलेंगी जब आप एक्चुअली वो चैप्टर पढ़ रहे होंगे, अभी वैसे ही याद रख लो। डायरेक्टिंग में ये बोलते हैं it refers to leading, influencing, motivating the staff chosen to perform the assigned task efficiently and effectively. Controlling में they say refers to monitoring organizational objectives towards the attainment of organizational goals. It involves setting standards, measuring current performance, comparing with the standards and taking corrective action for any deviation.
ठीक है, तो फटाफट इनका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, probably the last second topic. चलिए अब हम आ गए हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर के ऑलमोस्ट लास्ट टॉपिक पे। ऑलमोस्ट क्यों बोला है? क्योंकि कोऑर्डिनेशन पढ़ने के बाद हम कोऑर्डिनेशन के फंक्शंस, फीचर्स वगैरह पढ़ेंगे, ठीक है, तो इसलिए मैं इसको लास्ट मतलब ऑलमोस्ट लास्ट बोल रही हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो जान लेते हैं कोऑर्डिनेशन क्या है। देखिए, ऑर्गेनाइजेशन में इतने सारे लोग काम कर रहे होते हैं, इतने सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, इतने सारे फंक्शंस होते हैं। अब अगर कोई ऐसी बाइंडिंग फोर्स नहीं होगी तो वो बिखर नहीं जाएंगे। जैसे अगर मैं घर में बोलूं, पापा की सोच डिफरेंट होती है, दादा दादी की सोच डिफरेंट होती है, बच्चों की सोच डिफरेंट होती है, तो मम्मी वहाँ पे क्या काम करते हैं? मम्मी वहाँ पे सबको साथ लेके चलने वाला काम करते हैं कि तुम लोगों की सोच डिफरेंट है, it's okay, but family हम सेम है, तो लेट्स बी टुगेदर, राइट। तो वो आपकी पूरी फैमिली को बाइंड करती हैं। वो मम्मी जो है ना, वही हमारी कोऑर्डिनेशन है, ठीक है। ये पूरे के पूरे ऑर्गेनाइजेशन में जो फंक्शंस हो रहे हैं, जो काम चल रहा है, जो जो सारी चीज़ें चल रही है, मैनेजमेंट चल रही है, उसे कहीं ना कहीं बाइंड करके एक साथ जोड़े रखने में मदद करती है। यहाँ पे देखिए अलग अलग फंक्शंस हैं, ठीक है। वैसे तो किसी ने पहले बहुत पहले सजेस्ट किया था कि कोऑर्डिनेशन को भी फंक्शन बना देना चाहिए, जैसे ये बाकी सब फंक्शंस हैं, लेकिन फिर देखा गया कि अगर उसे सिर्फ एक फंक्शन बना देंगे ना तो उसकी वैल्यू कहीं ना कहीं हम कम कर रहे होंगे। क्यों? क्योंकि कोऑर्डिनेशन आपको हर एक स्टेप पे रिक्वायर्ड होगा। आपको प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग के बीच में कोऑर्डिनेशन चाहिए होगा, यहाँ पे कोऑर्डिनेशन चाहिए होगा, तो ओवरऑल सर्कल में हमें कोऑर्डिनेशन की रिक्वायरमेंट होगी। अगर हम उसे एक फंक्शन बना देते हैं, तो मान लीजिए प्लानिंग के बाद का फंक्शन बना देते हैं, तो उसको अलग से यहाँ पे फिक्स करोगे, मतलब बाकी जगह वो एप्लीकेबल नहीं होगी, तो उसकी वैल्यू डाउन हो गई ना, मतलब जितनी उसकी वैल्यू बनती थी उतनी उसको नहीं मिली ना। तो इसलिए हमने एसेंस ऑफ मैनेजमेंट का नाम दिया है इसको। इसलिए कभी भी क्वेश्चन आए कि मैनेजमेंट का एसेंस क्या है, तो कोऑर्डिनेशन मैनेजमेंट का एसेंस है और ये सब उसके फंक्शंस हैं। आइए पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। डायरेक्टली uh, इन्होंने फीचर्स पे जंप किया है कोऑर्डिनेशन के, कुछ फीचर्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, एक एक करके समझ लेते हैं। ओके, फर्स्ट फीचर इसका बोलता है कोऑर्डिनेशन इंटीग्रेट्स ग्रुप एफर्ट्स। हम सबको पता है ऑर्गेनाइजेशन किसी एक के काम से तो चलती नहीं है, बहुत सारे लोगों के कंबाइंड एफर्ट से चलती है, राइट। तो इतने सारे लोग जब ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं उनके एफर्ट्स को हमें कंबाइन करना पड़ता है, कोऑर्डिनेट कराना पड़ता है, एक साथ मिला के चलाना पड़ता है, तभी तो ऑर्गेनाइजेशन ओवरऑल वो काम कर पाती है जो वो करना चाहती है। So it says it is an orderly arrangement of group efforts to ensure that performance is at par with the plans and schedules. Second है coordination ensures unity of action.
It is a binding force between various departments and ensures that all efforts are focused towards achieving the organizational goal. ये एक बाइंडिंग फोर्स है जो कि सारे अलग-अलग जो डिपार्टमेंट्स होते हैं उनके एफर्ट्स को कंपाइल करते हैं। जैसे ऊपर लिखा हुआ था ना, वहाँ पे इंडिविजुअल के एफर्ट्स के बारे में बात हो रही थी कि ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी इंडिविजुअल काम करते हैं उनके एफर्ट्स को कंबाइन करके आगे चलवाने वाला काम करती है, उनके एफर्ट्स के बीच में एक बाइंडिंग फोर्स का काम करती है। वैसे ही यहाँ पे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स जो काम कर रहे होते हैं उनको कंपाइल करने का काम ये करती है। फिर है coordination is a continuous process. ये बोलते हैं ये एक ऐसी चीज़ नहीं है जो आज करी कल नहीं करी काम चल जाएगा, कि आज मेरा मन था कोऑर्डिनेशन करने का मैंने कर लिया, कल मेरा मन नहीं होगा तो मैं नहीं करूँगी। नहीं, you have to repeat, like आपको ये बार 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 करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं आपकी ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़े और अच्छे से आगे बढ़े। तो ये नेवर एंडिंग प्रोसेस है, just like management. It is a never ending process as its need are felt at all levels and in all activities in the organization. It begins at the planning stage and continues until controlling. ये प्लानिंग से शुरू होती है और कंट्रोलिंग तक चलती है और उसके बाद दोबारा से प्लानिंग पे शुरू हो जाती है। Coordination is responsibility of all managers. ये बोलते हैं कि ऐसा नहीं है कि टॉप लेवल वाले जो मैनेजर्स हैं सिर्फ उन्हीं को कोऑर्डिनेट करवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, नहीं, हर एक लेवल पे बैठे हुए मैनेजर्स का ये काम बनता है कि वो कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन करवाएं। तो its coordination is equally important at all levels of management. It is responsibility of all individuals in the organization to carry out their work in the responsible manner and coordinate with each other in the organization. अच्छा, शायद मैंने ना एक वर्ड गलत यूज़ कर दिया था, मैंने बोला था सब मैनेजर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, नहीं सर, सब इंसान की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, करेक्ट कर लेना उसे। तो ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी लोग बैठे हुए हैं, जो काम कर रहे हैं, जो अपना इंडिविजुअल एफर्ट दे रहे हैं, उन सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो ना सिर्फ वो अपने एफर्ट्स दें बल्कि बाकी सबके साथ कोऑर्डिनेट करके भी चलें ताकि उनके दिए हुए एफर्ट्स सक्सेसफुली आगे कुछ रिजल्ट कर पाए। ठीक है। फिर है coordination is a deliberate function. A manager has to coordinate the efforts of different people in a conscious and deliberate manner. In other words, coordination is never established by itself, rather it is a conscious effort on the part of every manager. ये बोलते हैं कि कोऑर्डिनेशन कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो खुद से हो जाती है कि भैया आज तेरा मन हुआ तो खुद से हो जा, वो होता है ना भूत प्रेत जो खुद से चिपट जाते हैं, वैसा नहीं है। ये बोलते हैं कोऑर्डिनेशन आपको करवानी पड़ती है, इट्स अ कॉन्शियस थिंग जो आपको डेलिबरेटली करवानी पड़ेगी, जो आपको अपनी तरफ से एफर्ट्स पुट करके करवानी पड़ेगी। फिर है coordination is all pervasive function, it is needed in all departments and at all levels. Lack of coordination can lead to overlapping of activities. Coordination हर एक डिपार्टमेंट को, नो मैटर वो कौन सा डिपार्टमेंट है, हर एक लेवल पे बैठे हुए लोग, हर एक टाइप की ऑर्गेनाइजेशन, सबको रिक्वायर्ड होता है। फॉर से अगर हम Magnet Brains का भी एग्जाम्पल लेते हैं, what do you think Magnet Brains आज वहाँ से यहाँ पहुँच पाया है, कोऑर्डिनेशन नहीं रहा होगा? कोऑर्डिनेशन की वजह से ही मैनेजमेंट मतलब Magnet Brains आज वहाँ है जहाँ पे उसे होना चाहिए था। तो management along with coordination resulted in growth of particular organization.
चलिए ये तो हो गए थे फीचर्स हमारे, चलो उसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद मैं इंपॉर्टेंस पे आती हूँ। लास्ट जो हमारा टॉपिक है इस चैप्टर का वो है इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन, कि आपको क्या ज़रूरत है कोऑर्डिनेशन करवाने की, इतनी क्या पड़ी है अलग से कुछ करवाने का, तो उसी के बारे में पढ़ते हैं। पहले ये बोलते हैं ग्रोथ इन साइज। ये बोलते हैं जब तक ऑर्गेनाइजेशन छोटी होती है ना, चीज़ें बड़ी अच्छी होती हैं, बड़ा प्रेम प्यार होता है, सब अच्छा चलता रहता है। लाइक Magnet Brains पे अगर आई I remember हम छः सात टीचर्स ने शुरू किया था, ठीक है, मतलब मैंने इनिशियली ज्वाइन कर लिया था तीन चार महीने बाद जब शुरू हुआ था Magnet Brains, तब I join this particular organisation. तो उस टाइम पे बहुत कम लोग थे, कैमरामैन्स कम थे, टीम मेंबर्स कम थे, तो हम हम लोगों के पंद्रह बीस लोगों का एक ग्रुप बना हुआ था, ठीक है। तो तब बहुत प्रेम प्यार से सब चीज़ें चलती थी कि कोई ऐसी कोऑर्डिनेशन की ऐसा आवश्यकता नहीं पड़ती थी, मतलब था लेकिन वो इम्प्लाइड था। लेकिन जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन ग्रो हुआ, आज की डेट में आप वैसे ही देख रहे हैं कितने सारे टीचर्स Magnet Brains पे पढ़ा रहे हैं। जितने टीचर्स पढ़ा रहे हैं उतने कैमरामैन होंगे, उतने टीम मेंबर्स होंगे, उतने एसईओ टीम वाले होंगे, तो उतनी बड़ी टीम हो गई है आज की डेट में। जब बड़ी टीम होती है ना, तब कंफ्यूजन्स होने का प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होता है। आप मुझे बताइए, जब तक आप दो फ्रेंड्स हैं, क्या कोई आपके बीच में आग लगा सकता है? नहीं। जब आप तीन या फिर तीन से ज़्यादा फ्रेंड्स हो जाते हैं तो वो ग्रुप के अंदर एक ग्रुप बनना शुरू हो जाता है। हमारे स्कूल में एक ग्रुप था, उस ग्रुप में सारी जो हमारे सेक्शंस थे A B C D E F, सब सेक्शंस के स्टूडेंट्स इन्वॉल्व थे, लेकिन उनका फिर अपना अंदर भी, उस ग्रुप के अंदर भी अपना इंडिविजुअल ग्रुप था कि ये चार दोस्त मेरे बेस्ट फ्रेंड्स हैं, बाकी सब सत्रह अठारह मेरे नॉर्मल दोस्त हैं। तो ऐसा होता है जब आप बहुत लंबा, मतलब आपकी टीम बहुत ग्रो कर जाती है, आपकी टीम में ज़्यादा मेंबर्स ऐड हो जाते हैं, तो उसमें फिर आपको कहीं ना कहीं उनको साथ लेके चलने के लिए एक एक्स्ट्रा एसेंस की रिक्वायरमेंट होती है। वो एसेंस हमारा कोऑर्डिनेशन पूरा करता है। तो कोऑर्डिनेशन किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को साइज़ में जब ग्रो करती है वो तब मदद करता है, क्योंकि वहाँ पे उसकी रिक्वायरमेंट सबसे ज़्यादा फील की जा सकती है। आप खुद भी इस चीज़ को फील करना, जब तक आप एक दो तीन फ्रेंड्स का ग्रुप हो ना तब तक सब सही है, लेकिन जैसे ही वो ग्रुप बढ़ने लगेगा ना, ग्रुप के अंदर ही ग्रुप बनने शुरू हो जाएंगे। मेरा तो मैं बता रही हूँ कि हम पाँच छः दोस्त थे, ठीक है, उसमें भी मेरी बेस्टी के साथ मेरा relationship was the best one, तो हम दोनों का अपना अलग ग्रुप चलता था, वो ग्रुप चलता था और वो ग्रुप अलग से चलता था। तो वो होता है बाय डिफॉल्ट, आप भी फील कर सकते हैं, राइट। चलिए इसमें बोलते हैं organisations growth results in increase in number of people employed with varied individual aspirations and culture, so it is important to harmonise individual goal with the organisational goal through coordination. Functional differentiation, जब ऑर्गेनाइजेशन में फंक्शंस के बेसिस पे स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है कि ये हो गए सेल्स वाले, ये हो गए प्रोडक्शन वाले, ये हो गए मार्केटिंग वाले, ये हो गए ये वाले, ये हो गए वो वाले, तो ऐसे में क्योंकि आपका अलग अलग डिपार्टमेंट बन गया है, अलग अलग डिपार्टमेंट बन गया, अब आपका इतना ज़्यादा लिंक तो होगा नहीं, चुटर मुटर चीज़ों के लिए तुम्हें मिलना पड़ेगा, तो वहाँ पे भी कोऑर्डिनेशन की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि ऐसे में लोगों के बीच में डिस्टेंस आना स्टार्ट हो जाता है, गैप आना स्टार्ट हो जाता है, which is not healthy for any particular organisation. तो ये बोलते हैं जब भी all the organisation, all the departments and divisions may have their own objectives, policies and their own style of working. हर एक डिपार्टमेंट, हर एक डिवीजन का अपना खुद का काम करने का तरीका होता है, और जब आपका खुद का काम करने का तरीका होता है तब आप दूसरों से थोड़ा सा अलग हो जाते हैं। However, all departments and individuals are interdependent and cannot work in isolation. But एक बहुत प्यारी लाइन यहाँ पे इन्होंने बोली है कि ऑर्गेनाइजेशन में जब आप काम करते हैं, माइट भी आपका डिपार्टमेंट अलग हो सकता है, लेकिन कोई भी इंडिविजुअल डिपार्टमेंट पूरे ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करने में मदद नहीं करेगा, सबके कंबाइंड एफर्ट से ही होगा। जैसे मैं बोलूँ सेल्स डिपार्टमेंट है, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, लेकिन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट बिल्कुल अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा, क्या ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन ग्रो कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। सेल्स डिपार्टमेंट को वैसे अप्रिसिएशन मिल जाएगा कि तुमने अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस अगर आपको देखनी है तो आपको सारे डिपार्टमेंट्स का परफॉर्मेंस देखना पड़ेगा। तो ऐसे में हो सकता है मतलब एक का काम दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होता है, दूसरे का काम पहले पे डिपेंडेंट होता है, वैसे चलता है। Specialization, mostly specialist have a feeling of okay basically what they are saying is कि कई बार क्या होता है ना, कुछ लोग आते हैं ऑर्गेनाइजेशन में जो थोड़े एक्सपर्ट टाइप होते हैं, ठीक है, उनको लगता है भाई हम तो अलग हैं, हम तो इस दुनिया से अलग हैं, हमारा तो कुछ वो कंपैरिजन ही नहीं है दूसरों के साथ, हम तो सुपीरियर हैं, तुम इन्फीरियर हो। ऐसे सिनेरियो में भी कोऑर्डिनेशन का रोल ज़्यादा बढ़ जाता है। रीज़न बीइंग ऐसे लोगों को धरती पे ला के दूसरे लोगों के साथ बिठाना, दूसरे लोगों के साथ you know काम चलवाना, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ठीक है, और उसमें कोऑर्डिनेशन कहीं ना कहीं मदद करता है। So that's the last importance of coordination, ठीक है। चलिए फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड उसके बाद हम चलते हैं end of this particular video पे। चलिए मैं आपको बता दूं, हमने फर्स्ट चैप्टर का कंप्लीट रिवीजन कंप्लीट कर लिया है, ठीक है, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। जिस भी स्टूडेंट को ये अच्छे से समझ में नहीं आया, उनको ऐसा लगा मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ थी या फिर मेरा पेस बहुत ज़्यादा तेज़ था, तो बेटा लोग ये सिर्फ रिविजन के लिए बना है। आप लोगों के लिए इंडिविजुअल वीडियोज़ ऑलरेडी प्रिपेयर्ड हैं, उनको जाके पहले देखिए और फिर ये वाली वीडियो देखिएगा। ये सिर्फ पेपर से पहले जब आपको दो तीन दिन पहले रिवाइज़ करवाना करना होता है ना, तब के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो इसको तभी इस्तेमाल करना है आपको। एंड कोई भी डाउट है अगर आपको है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए तो वो आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से, एंड प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। भरपूर अच्छे से पढ़ाई करो, तसल्ली से पढ़ाई करो, अच्छे मार्क्स लाओ, हमें भी खुशी मिलेगी।
अब यहाँ देख लो, यहाँ पे ये बता रहे हैं कि Magnet Brains अब सब जगह प्रेजेंट है, ठीक है। कहाँ कहाँ प्रेजेंट है? ये टेलीग्राम पे डाउट सॉल्विंग के लिए प्रेजेंट है, इंस्टाग्राम पे प्रेजेंट है, फेसबुक पे प्रेजेंट है and as well as Google पे भी वेबसाइट बनी हुई है इसकी। आपको बस टाइप करना है magnet brains डॉट कॉम तो आपको वेबसाइट दिख जाएगी। जिन भी स्टूडेंट्स को प्लेलिस्ट यूट्यूब पे देखने में मदद मतलब थोड़ा परेशानी आती है, उनके लिए ये पर्टिकुलर चीज़ बहुत मददगार होगी। यहाँ पे one Shot revisions बने हुए हैं सीबीएसई इंग्लिश मीडियम में। One Shot revision अलग से एक सेक्शन बना हुआ है जिसमें सारे आपको दिख जाएंगे। उसमें जाके आपको सर्च करना है पहले Business Studies. Business Studies जैसे आपको दिखेगा, Business Studies में आपको डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स दिख जाएंगे। जो भी आपको चैप्टर देखना होगा उसको आप क्लिक करिएगा, वो वीडियो आपके सामने खुल जाएगी और उस वीडियो से आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा एंड उसके बाद आप इस चीज़ का फ़ायदा उठाइएगा। That's it. चलिए, Magnet Brains पे आपको सब कुछ मिल रहा है तो कहीं और जाने की कोई आवश्यकता नहीं है, इसका भरपूर फ़ायदा उठाइए। Thank you so much.